तो प्रभु जी, हम शुरू करेंगे हमारा ये सफर। तो मैं सबसे पहले चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों को अपने बैकग्राउंड के बारे में कुछ बताइए, अपने परिवार के बारे में कुछ बताइए, अपने परवरिश के बारे में कुछ बताइए।
Thank you so much. पहले तो मैं कहूँगा कि मेरा सौभाग्य है कि आप सबके समक्ष आज मुझे एक संवाद करने के लिए सौभाग्य मिल रहा है। जो भी हरे कृष्ण टीवी से जुड़े हैं, आप सबको हृदय से मैं अभिनंदन देता हूँ और जो भी दर्शक हैं, आप सबको नमस्कार। वैसे तो मेरा जन्म तो मुंबई में हुआ और 1992 का जन्म है और तब मेरे माता-पिता, विशेष करके मेरे पिता तब सऊदी अरेबिया में काम करते थे। तो बचपन में ही सऊदी अरेबिया जाना हुआ, हम वहीं रहते थे। और फिर उसके बाद हुआ ये कि स्टार्टिंग के जो फ्यू इयर्स थे, 3-4 साल थे मेरे जन्म के, वो सब वहीं I spent my time. अब it's very interesting कि सऊदी अरेबिया में जो जो परिस्थिति हुई, बाहरी दृष्टिकोण से मेरे पिताजी की जो माँ है, मतलब मेरी दादा दादी मुंबई में रहती थी और वो कहती थी कि बहुत साल हो गए बेटे तुम वहीं हो, अब लौट जाओ, मुझे मन करता है कि मैं तुम्हें देखूं। तो लाइक एवरी सन डज, वो अपने माँ को मेरे पिताजी कह रहे थे अपने मतलब मेरे दादाजी से दादी जी से कि अब ये साल मैं थोड़ा और धनार्जन कर दूं, थोड़ा और पैसे बना लूं, फिर अगले साल मैं लौट के मुंबई आ जाऊंगा। अब हुआ ये कि 95 में उनका देह पूरा हो गया मेरी दादी का। तो my father felt very bad कि हर साल बुलाती थी और फिर मैं कहता था कि मैं अगले साल आऊँगा, अगले साल आऊँगा, फिर काफ़ी साल चले गए, अब तो लौटना पड़ेगा। ये तो बाहरी परिस्थिति हुई और अंदरूनी परिस्थिति ऐसी थी कि सऊदी अरेबिया जैसे हम सब जानते हैं अलग धर्म का देश है, तो वहाँ जो भी लोग होते थे वो सब उनके धर्म के शास्त्र पढ़ते थे और मेरे पिताजी से पूछते थे कि आपके धर्म में आपकी गीता क्या कहती है। And like typical Hindu family जो हम सब जानते हैं कि गीता के विषय में सब सुने हैं और बी आर चोपड़ा और रामानंद सागर जी का जो महाभारत रामायण है ये सब देखे हैं, पर इसका जो इन डेप्थ नॉलेज है ये मेरे डैडी नहीं जानते थे।
करेक्ट।
तो तो वो कह, सोच रहे थे कि ये समय आ गया, अब सब पूछ भी रहे हैं और मुझे भी जिज्ञासा जागृत हो गई कि I also want to know कि शास्त्र में क्या है। So this was the inner desire, अंदर से उनको ये इच्छा हुई कि अब भारत लौटा जाए, एक एक सांस्कृतिक वातावरण परिवार में हो और बाहरी दृष्टिकोण से दादी का भी देह पूरा हो गया। तो 95-96 में हम लौटकर मुंबई आ गए और तब मेरी बुआ ऑलरेडी हरे कृष्णा आंदोलन, जो हम तभी नहीं जानते थे इस्कॉन नाम है, पर हरे कृष्णा भक्त, हरे कृष्णा भक्त थी, 94 84 से वो भक्त थी। तो उन्होंने श्रील प्रभुपाद जी के ग्रंथ दिए और मेरे माता पिता 95 में भक्त बने। मैं 3 साल का था तब। तो लिटरली जन्म से सौभाग्य रहा कि कृष्ण भावना संस्था में मैं एक परवरिश, बहुत बहुत भगवान का सौभाग्य, भगवान का एक आशीर्वाद है और मेरा सौभाग्य है।
अमेजिंग।
अमेजिंग। तो कई बार जब हम अपने परिवार में बचपन से ही भक्ति को पाते हैं तो हम काफ़ी कश्मकश में रहते हैं कि भाई ये भक्ति फॉलो करनी है, नहीं करनी है। तो आपने अपने जीवन में, क्योंकि तीन साल में तीन साल की उम्र में खैर आप में उतना इंटेलिजेंस नहीं होगा समझने के लिए, पर जब आप बड़े हुए तब वो वो कब था जब आपने डिसाइड किया कि this is something which I want to follow in my life and this is something which is beyond uh, these you know little bit things what we are doing in our life.
हम्म।
तो वो क्षण कब था जब आपने ये डिसाइड किया कि हाँ ये सही है और ये मुझे अच्छे से फॉलो करना है, इसे परस्यू करना है?
हम्म। वैसे अगर किसी को कोई रसगुल्ला दे तो व्यक्ति रसगुल्ले को छोड़कर नमक नहीं पाएगा। <laughs> रसगुल्ले में रस होता है, इसलिए वो जब रस लग जाता है, चस्का लगने लगता है, तो व्यक्ति जो भी नमक नमकीन वाले चीज हैं छोड़ देता है। कम से कम मैं, क्योंकि मैं मिष्टी पदार्थ बहुत पसंद करता हूँ इसलिए ऐसा उदाहरण दे रहा हूँ। कोई दर्शकों में होगा शायद वो अलग स्वाद चखना चाहे। तो भक्ति वैसे रसगुल्ले के समान है। और बचपन में माता-पिता का परवरिश जो उन्होंने दिया मुझे, इस्कॉन जुहू में जो बड़े-बड़े साधु संत आते थे, श्रील प्रभुपाद जी के शिष्य आते थे, इनके द्वारा आशीर्वाद, इनकी सेवा, इनके संग का जो लाभ हुआ, विशेष करके परम आराध्य भक्ति स्वरूप दामोदर स्वामी महाराज ने विशेष करके बहुत कृपा की। परम पूज्यपाद गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज और महाविष्णु गोस्वामी महाराज, श्रीधर स्वामी महाराज, ये सब बड़े-बड़े साधु संत, इनका संग हुआ, इनके सानिध्य में बैठकर कथा सुनकर, इनकी सेवा में रहकर बहुत कुछ सीखने का सौभाग्य हुआ बचपन में। पर just like we know every student goes through a phase जहां पे वो सोचता है कि ये मतलब ये क्या कपोल कल्पित बातें हैं, ये बनाई बातें हैं कि ये सत्य है, क्या भगवान है, और भगवान है तो क्या वो निराकार हैं, आकार युक्त हैं, और वो क्या भगवान कृष्ण हैं? क्योंकि हम सब जानते हैं कि जैसे हिंदू परंपरा होता है या परिवार होता है, कई सारे देवी देवताओं का नाम होता है। तो I also went through that phase in my life और काफी साइंटिफिक और लॉजिकल माइंडसेट रहा।
बहुत सारे
तो I used to try reasoning out. पर uh, मैं ये कहूँगा कि uh, चार बातें विशेष करके मेरे जीवन में बहुत uh, लाभदायक रहे। एक तो माता-पिता स्वयं भक्त थे, तो घर में जो परवरिश मिला मुझे, जो मैं वातावरण में मैं देखता था कि माता-पिता नाम जपते थे और हर रविवार हमें मंदिर ले जाते थे। हम रहते थे जो मुंबई के डायरेक्शंस को जानते हैं, हम थाने में रहते थे और मंदिर था जुहू में, मंदिर है जुहू में।
जो
तो हर रविवार सुबह हम जाते थे छः साढ़े छः बजे सुबह, और पापा ले जाते थे। तो दर्शन आरती, श्रृंगार आरती, तो वो एक मंदिर का वातावरण, घर में माता-पिता से जो परवरिश, उसके साथ-साथ साधु संतों की सेवा, उनकी कृपा, श्रीला प्रभुपाद जी के ग्रंथ।
इसके साथ साथ जो लेक्चर सुनने का सौभाग्य हुआ और मैं क्वेश्चंस पूछता था कि ऐसा हो तो ऐसा क्यों नहीं। मैं मुझे फॉर एग्जांपल मुझे याद है मैं जब छोटा था भागवत क्लास में आगे जाकर बैठता था और एक स्पीकर सेवेंथ कैंटो भागवतम पे बात कर रहे थे और उन्होंने कहा कि प्रहलाद महाराज इतने बड़े भक्त थे, उनके पिता राक्षस थे हिरण्यकशिपु, फिर भी प्रहलाद भक्त शिरोमणि बने। तो फिर अंत में उस कथा के अंत में उन्होंने पूछा कि कोई प्रश्न है, तो मैंने हाथ खड़े करके, मैं लगभग पाँच छह साल का था, हाथ खड़े करके मैंने पूछा कि you mentioned about the father of Prahlad, but who was the mother of Prahlad? और तो वो जो कथाकार थे उन्होंने कहा कि मैं मुझे याद नहीं, मैं भागवत मैं मैं देख कर मैं बताता हूँ। फिर उनके कमरे में मैं गया, फिर उन्होंने कहा कयादु था नाम, और फिर उन्होंने और भी डिटेल्स दिए। तो मैं कहने का आशय ये है कि मैं क्वेश्चंस पूछता था और जो भी मुझे क्वेश्चंस होते थे मैं पूछता था वरिष्ठ वैष्णवों से, मेरी बुआ से पूछता था जो मुझे बहुत ग्रंथ देती थी बचपन में, अच्छे अच्छे गीत सुनाती थी, समझाती थी। और वाइस प्रेसिडेंट जो मुकुंद माधव प्रभु जी हैं जू मंदिर के, उनको मैं अलग अलग श्लोक उच्चारण करके बताता था और उसके विषय में प्रश्न पूछता था और वो सब उत्तर देते थे।
वाह,
तो इस प्रकार आ, मैं ये कहूँगा कि आ, शायद ये क्वेश्चंस तो सबके जीवन में होता है, पर going and asking those questions and practicing the answers that they give, I think ये सब ये सब साथ में आ गया और पूर्व जन्म सुकृत भी शायद होगा, विशेष करके गुरुजनों का आशीर्वाद है, बस यही मैं मानता हूँ। तो उसके कारण एक रस जो भक्ति में है, मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं बहुत रसिक भक्त हूँ, पर जो भी है भक्ति का पथ ही बहुत सर्वश्रेष्ठ है और बहुत सुंदर है, सुरम्य है। बस ये ये अनुभव उन्हीं की कृपा से हुआ।
अमेजिंग। तो दर्शकों, अगर हम अपने जीवन में मंदिर जाने की और मंदिर के उस एनवायरनमेंट की अगर थोड़ी सी समय निकाल लें तो हम पे और हमारे परिवार पे और हमारे बच्चों पे एक बहुत पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है। जहाँ पे हम अगर इंक्विजिटिव होके, जिज्ञासु होके अगर हम क्वेश्चंस पूछते हैं तो हमें जीवन में काफ़ी आंसर्स मिलते हैं। और ये काफ़ी अच्छा कल्चर है जो हमारे इंडिया में मिलता है, जिसमें कि हम मंदिर में जाके ये सीख सकते हैं, मंदिर का एनवायरनमेंट एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो दिस इज समथिंग, अगर हम सब अपने जीवन में थोड़ा समय दें तो काफ़ी लाभदायक रहेगा। सो जी, आगे बढ़ते हुए आप काफ़ी यंग थे और आप उसके बाद आप अपनी पढ़ाई करने के लिए यूएस गए। खैर इंडिया में तो भक्ति करना काफ़ी, कहूँगा मैं कि इंडिया में भक्ति करना थोड़ा सिंपल होता है क्योंकि यहाँ पे कल्चर ऐसा है, यहाँ पे माहौल ऐसा है। अब जब आप यूएस चले गए पढ़ाई के लिए तो वहाँ पे तो हर चीज़ अलग होती है, वहाँ पे कल्चर अलग है, वहाँ पे इतनी सुविधाएं नहीं हैं। तो वहाँ पे आपने किस तरीके से अपनी भक्ति को कायम रखा, भक्ति को उस लेवल पे रखा कि आप उसको अच्छे से प्रैक्टिस करें? मैं चाहूंगा कि आप इसके बारे में हमारे दर्शकों को कुछ बताइए।
बिल्कुल, वैसे तो वो फेज़ जो था मेरे जीवन में बहुत, मैं तो कहूँगा कि काफ़ी कष्टदायक था, क्योंकि जब मैं पहले पहले बार यूएस आया, मैं एज अ स्टूडेंट आया था, अ, 2013 की बात है, तो लगभग 10 साल हो गए अब। तो जब आया मैं, अ, तब जो रूममेट्स थे मांसाहार करते थे, अ, वो तो गौमांस भी खाते थे, अ, बीफ खाते थे, पोर्क खाते थे।
बाप रे।
मतलब आपको मैं वर्णन नहीं कर सकता कि घर का वातावरण कैसे था। मैं किस वातावरण से आया और किस वातावरण में आ गया। भारत जिस वा-, वातावरण में माता-पिता ने परवरिश दी और फिर जिस परिस्थिति में अमेरिका आया, अ, बहुत ही विपरीत था। अ, नशीले पदार्थों का सेवन करना और बहुत लाउड म्यूजिक लगाना, तो काफी, अ, का, मैं तो कहूँगा कि, अ, काफी प्रतिकूल था परिस्थिति। पर एक बहुत सुंदर बात मैंने श्रील प्रभुपाद जी के ग्रंथों में पढ़ी तब, कि चंदन को जब तक घिसा ना जाए तब तक सुगंध नहीं निकलता। <laughs> तो हम सबका जीवन चंदन के समान है।
वाह।
जब तक परिस्थिति युक्त विपरीत प्रतिकूल परिस्थिति जब तक घिसते हुए भाव से ना आए तब तक वास्तविक भक्ति का जो सुगंध है वो अनुभव नहीं होता। उसी प्रकार भारत में हम देखते हैं कि गन्ने का जो रस होता है, जो लकड़ी होती है, उसको हम काट काट कर एक मशीन में डाल देते हैं, जिस प्रकार वो पिस जाता है पूर्ण रूप से और बाहर से निकलता है व्यक्ति यहाँ से लेकर फिर दूसरी तरफ से वापस डालता है, वो पिस पिस कर पिस फिर कर फिर कचरे में डाल देता है, फिर अंततोगत्वा ये सब होकर फिर वो रस निकलता है। तो हम सबका जीवन वैसा ही है, गन्ने की लकड़ी के समान। और परिस्थिति में हम जब जाते हैं, कई बार विपरीत परिस्थिति आ जाती है, हम डगमगा, डगमगा जाते हैं तब, पर यही आशा रखनी है प्रार्थनात्मक भाव से कि हे प्रभु, आप ही इस परिस्थिति में लाए हो। मेरा हृदय गन्ने के रस के रॉड के समान है, मैं बहुत कठोर हृदय का हूं, पर ये परिस्थिति से जूझते हुए आप अंदर के रस को बाहर निकाल रहे हैं। बस जिसने ये परिस्थिति खड़ी की अब वही रक्षा करेगा। जिस प्रकार पिता बच्चे से खेलते हैं तो कई बार बच्चे को ऊपर, छोटा बच्चा होता है तो बच्चा पिता खेलते हैं बच्चे के साथ, तो जो पिता फेंकते हैं ऊपर वही पिता रक्षा भी करते हैं जब बच्चा नीचे आता है। तो उस प्रकार जो परिस्थिति में जो ठाकुर हमें, जो भगवान हमें भेजते हैं, वही प्रभु से प्रार्थना करने पर और एक फोकस रखने पर प्रभु रक्षा करते हैं। तो, तो मैं यही कहूँगा कि फोकस बहुत इंपॉर्टेंट है। हम जब परिस्थिति में आते हैं, हमें परिस्थिति की तरह नहीं चलना है, हमें फोकस रखना है। एक पौराणिक कथा है, बहुत सुंदर कथा है इस संदर्भ में, कि जनक महाराज जो मैया सीता के पिता हैं, जानकी के पिता जनक महाराज, उनके राज दरबार में एक बार नारद मुनि आए और पूछने लगे कि आप इतने बड़े राजा हैं, फिर भी बड़े-बड़े साधु संत आपके चरण में आकर कई बार कहते हैं कि दीक्षा दे दीजिए। विरक्त साधु आते हैं गृहस्थ के पास, <laughs> महाराज जनक के पास, और कहते हैं कि हमें कुछ भक्ति के विषय में बता दीजिए। तो नारद मुनि ने कहा कि ये, अ, इसका रहस्य, रहस्य क्या है, राज क्या है इसके पीछे, आप कैसे फोकस रखते हैं? परिस्थिति विपरीत होती है, राजा है, कभी युद्ध है तो कभी भोग ऐश्वर्य है, प्रजा है, स्त्री है, धन है, इसके बीचों बीच आप कैसे फोकस रखते हैं? तो जनक महाराज ने एक छोटी सी एक कटोरी दी नारद मुनि से, नारद मुनि के हाथों में दे दी और वो दूध से भरी हुई थी। नारद मुनि से कहा अब जनक महाराज ने, आप मेरे पीछे पीछे चलिए एक पूरा दिन, सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त, पूरे राज्य में कहां भी जहीं भी जाएं आपको ये हाथ में रख के चलना है। और नियम ऐसा है कि आपको मेरे पीछे पीछे चलना है, कटोरी में दूध को भी हाथ में रखना है और एक भी बूंद बाहर ना गिरे, बस ये फोकस आप रखिए। तो नारद मुनि बोले ठीक है। तो उनके पीछे पीछे चल रहे थे, सूर्योदय से प्रारंभ हुआ, पूरे राज्य दरबार में हर जगह भ्रमण करते करते अब सूर्यास्त एक पूरा दिन निकल गया। जनक महाराज ने फिर नारद मुनि से पूछा कि आपको कैसा लगा, ये दिन कैसा लगा? नारद मुनि ने कहा आप, आप दिन की बात कर रहे हैं, आप यहां वहां ले जा रहे हैं, आप ले जा रहे थे, मैं तो बस कटोरी को ही देख रहा था, मैं, मुझे तो और कुछ दिखा नहीं, क्योंकि आपने तो नियम बना दी कि एक बूंद भी बाहर नहीं होनी चाहिए। जनक महाराज मुस्कुराए और कहने लगे, मैं भी मेरा जीवन ऐसे ही जीता हूं, ये कटोरी जो आप धरे हैं ना, वो मेरे जीवन में भक्ति की कटोरी है, और जो दूध आप देख रहे हैं वो हरिनाम है। हरिनाम एक भी क्षण, एक भी श्वास वृथा ना जाए, व्यर्थ ना जाए। हरिनाम को लेते लेते, भक्ति करते करते मैं इस दुनिया के काम करता हूं। तो कहने का आशय यह है कि हम जो भी परिस्थिति में जाएं, कितनी भी प्रतिकूल क्यों ना हो, कितनी भी कष्ट प्रदायक क्यों ना हो, यदि ये फोकस हम मेंटेन करें, जिस प्रकार नारद मुनि चले, हमें भी उस प्रकार चलना है। परिस्थिति के कारण हम नहीं बने, हम जो लक्ष्य बनाते हैं अपने आप परिस्थिति बन जाती है। तो ये यदि फोकस रखें, भारत हो या अमेरिका हो या जो भी देश हो, जो भी काल हो, हमें फोकस रखना है और प्रार्थनात्मक भाव से बस प्रभु के चरणों में आश्रित होना है, बस प्रभु सब करते हैं।
Amazing, that was wonderful. तो आगे बढ़ते हुए आप, आ, यूएसए में पढ़ाई कर रहे थे, आप, आ, काफ़ी, जब हम इस, आ, एज में होते हैं, जब हम पढ़ाई करते हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि अगर आप पढ़ाई, पढ़ाई के साथ-साथ भक्ति करेंगे तो आपका जो पढ़ाई से फोकस है, चलिए आप ये बात तो बहुत सही हो गई कि आपके भक्ति में बहुत फोकस था, बट अब पढ़ाई पे आते हैं तो आमतौर से लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर हम अर्ली एज में भक्ति करें, अ, खासकर जब हम पढ़ाई कर रहे हैं, तो हमारा पढ़ाई पे ध्यान नहीं रहता। तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों को बताइए कि आपका भक्ति से आपकी पढ़ाई पे क्या असर पड़ा, किस तरीके से आपने, अ, ये जाना कि भक्ति पढ़ाई के लिए सही है या गलत है, और हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आपका अनुभव इसमें क्या रहा।
देखिए, ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अब ये बात आती है बैलेंसिंग पर।
कई बार लोग पूछते हैं कि पढ़ाई करते करते भक्ति कैसे की जाए या जॉब करते करते भक्ति कैसे की जाए। कई बार लोगों को ये एक मानो एक रॉन्ग नोशन होता है, उनको लगता है एक, एक ये मनोभावना होती है कि यदि कोई भक्ति में आगे चले जाए तो घर बार छूट जाता है, व्यक्ति छोड़ो घर बार चलो हरिद्वार, ऐसे <laughs> कहावत मुहावरे चलते हैं। पर बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, दोनों इंपॉर्टेंट है। भक्ति भी महत्वपूर्ण है और आध्यात्मिक प्रगति के साथ साथ हमारे जो कर्तव्य है, जीवन का जो उत्तरदायित्व है, इसको सबको चलाना है। बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एक उदाहरण मैं देता हूं कि पृथ्वी जो है, अब Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto, ये सब हम सीखे हैं बचपन में, जो हमारा सोलर सिस्टम है। पृथ्वी यदि सूर्य से थोड़े अभी जो स्थान है उससे थोड़े अलग हटकर सूर्य के पास चले जाए तो हम जल के राख हो जाते हैं, और यदि थोड़ी पीछे हट जाए तो बर्फ के कारण हम सब मर जाते हैं।
Correct.
तो यहाँ, यहाँ हो तो उष्णता, यहाँ हो तो शीतलता। तो पृथ्वी हमें सिखाती है कि ना इतना आगे कि पीछे का छूट जाए, ना इतना पीछे कि आगे का छूट जाए, बैलेंस बना के रहना। तो उस प्रकार हम कहते हैं कि मेरे जीवन में जो महत्वपूर्ण बात मुझे लगी बैलेंस की, कि मॉर्निंग टाइम बहुत महत्वपूर्ण है और इवनिंग टाइम बहुत महत्वपूर्ण है। सुबह का समय भजन के लिए, भक्ति के लिए, नाम जप के लिए, क्योंकि बहुत शांतता का वातावरण होता है, ज्यादा फोन नहीं होता, ज्यादा डोरबेल नहीं बजते हैं, कोई हॉन्किंग नहीं होता कोई गाड़ी का, तो सब सो रहे हैं। <laughs> या निशा सर्वभूतानि, गीता में प्रभु कहते हैं कि जब अधिकांश लोग सोते हैं तब जगकर भजन करो। तो प्रातः काल में उठना, नाम जप करना, कथा सुनना। मुझे याद है बचपन से मेरा एक, एक, एक जीवन शैली या दिनचर्या कह सकते हैं ऐसी बन गई थी कि सुबह उठते उठते मैं शास्त्र पढ़ता था या कथा सुनता था। रात को कई बार तो मेरी माँ कहती थी, ये यूएस आने से पूर्व की बात है, कि जल्दी सो जाओ, 10 बजे सो जाओ। और मैं क्या करता था, मेरे पास एक आईपॉड होता था, कान में मैं क्लास लगाते लगाते सो जाता था। कई बार ग्यारह साढ़े ग्यारह बज जाते थे, क्योंकि वो क्लास, वो लेक्चर इतना मनोरंजक होता था कि मैं सुनते सुनते अब नींद नहीं आ रही, क्योंकि उतना आनंद है उसमें। फिर उठते उठते मैं मेरे मैया को कहता था कि वो प्रभु जी ऐसे बोल रहे थे, वो महाराज जी ऐसे कथा में बोल रहे थे, विशेष करके श्रीला गौर गोविंद महाराज कथा में ऐसे बोलते थे। तो कहने का आशय ये है कि सुबह उठते उठते हम क्या कर रहे हैं। कई बार लोग होता है 10-11 बजे तक सो जाते हैं, फिर नहाते हैं 1-2 बजे, फिर जा, चले जाते हैं कॉलेज, फिर आते आते 7-8 बज जाते हैं, फिर उसके बाद फोन सोशल मीडिया पे रहते हैं। अब फिर कैसी दिनचर्या बनेगी? एक नियम बनाना है हमें कि I should take care of my time from 9 PM to 6 AM।
ये नियम हमें बनाना है। If I take care of my time from 9 PM to 6 AM, अर्थात रात के 9 बजे से लेकर दिन के 6 बजे तक, सुबह के 6 बजे, ये यदि हम प्लान कर दें तो अपने आप सुबह के 9 एएम से शाम के 6 पीएम तक हो जाएगा काम। बीच का जो समय है 9 एएम टू 6 पीएम का समय, ये काम के लिए, ये हमारे पढ़ाई के लिए। तभी भजन भक्ति का भक्ति के विषय में कुछ बोलना नहीं, तब तभी कुछ सोचना नहीं, तब केवल पढ़ाई करना है या जो भी हमारा कर्तव्य है तब पूर्ण रूप से, पूरे निष्ठा से। देखिए भगवत गीता में अर्जुन कह रहे थे कि मैं छोड़कर संन्यास लेना चाहता हूं, और प्रभु ने गीता का उपदेश दिया इसलिए नहीं ताकि वो संन्यास बने, संन्यासी बने, ताकि वो संन्यास का थॉट सोचकर, क्योंकि वो गृहस्थ थे, तो अपने धर्म में स्थाने स्थित श्रुतिगतान तनुवाक मनोभी, अपने स्थान में स्थित होकर कर्तव्य श्रद्धा भाव से, पूर्ण विश्वास से निर्वाह करना, ये भी हमारा धर्म है। तो सुबह का समय जो है भक्ति के लिए, दोपहर का समय जो है कर्तव्य के लिए, और शाम का समय जो है ये भक्ति के लिए। तो अगर ऐसा एक सैंडविच प्रोग्राम रखे प्रतिदिन, तो हम देखेंगे कि शारीरिक दृष्टिकोण से प्रगति कर रहे हैं हम मटेरियल साइंसेस में, एंड स्पिरिचुअल साइंसेस में भी हम प्रोग्रेस कर रहे हैं। ये दोनों महत्वपूर्ण है। We need material science for making a living and we need spiritual science to know the art of living there. <laughs> तो how to make a living and how to live in that living, ये दो साइंस है।
Amazing.
तो दोनों बहुत महत्वपूर्ण है, और ऐसे बैलेंस करने पर, ये एक सैंडविच प्रोग्राम रखने पर प्रतिदिन हम देख सकते हैं कि माला की संख्या भी बढ़ रही है, शास्त्र स्वाध्याय भी हो रहा है, आध्यात्मिक विक-, विकास भी हो रहा है, उसके साथ-साथ भौतिक स्तर पे भी हम प्रगतिशील भाव से अग्रसर हो रहे हैं।
अमेजिंग। तो बहुत ही अच्छा उदाहरण दिया प्रभु जी ने कि जिस तरीके से हमें अपने जीवन में एक बैलेंस मेंटेन करना चाहिए, भक्ति भी ज़्यादा नहीं, अपना कार्य भी ज़्यादा नहीं, दोनों अपनी सही प्रपोर्शन में। और बहुत अच्छा फॉर्मूला दिया आपने कि रात के 9 बजे से सुबह 6 बजे तक अगर मैनेज कर लिया तो बाकी सब मैनेज हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हुए मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि, अ, कई बार ऐसा होता है कि ऐसा मतलब ऐसा माना जाता है कि अगर हम भक्ति में जब अपने जीवन में थोड़ा समय निकालते हैं भक्ति के लिए, तो हम लोग इतने कंटेंट हो जाते हैं, इतने मतलब कह सकते हैं कि, आ, हमें सब कुछ मतलब थोड़ा है थोड़ी की जरूरत टाइप हो जाते हैं कि हमारा जो पैशन होता है, हमारा जो you know life में एंजॉय करने की प्रोपेंसिटी होती है, वो चली जाती है। इसीलिए अक्सर लोग ये कहते हैं कि यार अभी तो जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, अभी थोड़ा मजे करते हैं लाइफ में, एंड भक्ति हम तब करेंगे जब हम, हमने अच्छे पैसे कमा लिए हैं, अपना परिवार सेट कर लिया है, और उसके बाद हम भक्ति करेंगे। तो कहने का मतलब यह है कि भक्ति is always seen as a thing, if you follow that you will be less passionate, there will be less enjoyment in your life. तो मैं चाहूँगा कि आप इसके ऊपर हमारे दर्शकों को बताइए कि भक्ति से हमारे जीवन में क्या पैशन और एंजॉयमेंट कम हो जाता है?
पैशन कम होगा पर कंपैशन बढ़ जाएगा। <laughs> और देखिए, पैशन, एम्बिशन, इस सबके सत्व, रजस और तमसिक अर्थ हैं। एक सात्विक अर्थ यह है कि I want to do it because it is my duty. ये जो इच्छा है, ये जो स्पिरिट है, ये बढ़ने लगेगा। दिस एम्बिशन विल इंक्रीज कि I want to do good, I want to do good for myself, I want to do good for my family, and I want to do the best that I can. ये पैशन अवश्य बढ़ेगा। और ये पैशन जो है कि अरे यार ये तो आगे निकल गया, इसको मतलब ऐसे कैसे कि इसको मुझसे कम पता है, मैं ज्यादा जानता हूं, मैं ज्यादा स्किल्ड हूं, मैं ज्यादा टैलेंटेड हूं, फिर भी ये चापलूसी करके मस्का मारी मार के आगे चला गया। अब मैं सबको बताऊंगा कि ये वास्तविक इसका चरित्र कैसा है। तो ये जो ईर्षात्मक पैशन है, ये कॉम्पिटिटिव पैशन है कि इसका पत्ता कट जाए और मैं आगे निकल जाऊं, ये नष्ट होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, the difference between the negative passion and the positive passion. भक्ति करने से नेगेटिव पैशन नष्ट हो जाता है और पॉजिटिव पैशन बढ़ने लगता है। अयम निज परोवेत्ति गणनाम लघुचेतसाम उदार चरितानाम तु वसुधा एव कुटुंबकम। जो भक्ति करता है वो केवल मुझे ये चाहिए, मुझे ये हासिल करना है, ऐसा नहीं सोचता। वो सोचता है कि जैसे मुझे मिला है मेरे परिवार को भी मिला जाए। और अब परिवार की परिभाषा बढ़ने लगती है। वो व्यक्ति सोचता है जैसे मेरे परिवार को मिला वैसे मेरे पड़ोसी को भी मिला जाए, क्योंकि वो भी मेरा ही परिवार है। और जिस प्रकार मेरे पड़ोसी को मिले वैसे मेरे देशवासियों का भी, देशवासियों की भी प्रगति हो जाए। तो एक राष्ट्रवाद का एक कॉन्सेप्ट और, और विकसित हो जाए, जिस प्रकार भारतीयों को मिला वैसे उस देश को भी मिला जाए, हर परिस्थिति में हर मानव को मिला जाए, यह जन्मसिद्ध अधिकार है, सबको मिला जाए। फिर और विकसित होने लगता है तो व्यक्ति सोचता है केवल मानव को नहीं पशुओं को भी मिली जाए, ये जो संपत्ति है, ये सिद्धि है, उनको भी मिली जाए, वृक्षों को काटे नहीं, वो भी जीव हैं। तो होता यह है कि the passion to work more increases in the positive direction, कि जो उद्धार मेरा हुआ है, जो संतोष, जो प्रसन्नता का अनुभव मुझे हुआ है, ये इसको भी हो, इसको भी हो, इनको भी हो, इनको भी हो, इतने हद तक कि उनके परोपकार के लिए व्यक्ति अपने आप को घिसने के लिए तैयार हो जाता है। जैसे कि हम देखते हैं गौ माता, गौ माता की सेवा क्यों कही जाती? क्योंकि दूध इतना पोषण प्रदायक है, पर कोई भी एक गौ माता नहीं पूरे जगत में जो अपने ही दूध को पिए। गंगा इतनी पवित्र है, पर एक भी बार एक भी संदर्भ ऐसा आया नहीं कि गंगा ने अपना ही एक जल का एक कणिका, एक बूंद भी पाया हो। एक भी आम का वृक्ष नहीं जिसने कहा हो अरे आम के विषय में तो इतने कुछ सुनने मिला हो तो एक फल मैं खा लेता हूं, एक बार। एक वृक्ष वैसा नहीं सोचता, एक गौ माता वैसी नहीं सोचती, एक नदी वैसी नहीं सोचती। परोपकारार्थम इदम शरीरम। तो ये पैशन जो है to do good to others, जन्म सार्थक करी कर पर उपकार, अपना भी मैं प्रगति करूं और दूसरों का भी कराऊं, ये पॉजिटिव पैशन, ये पॉजिटिव एम्बिशन, ये purified desire, this purified ambition, ये बढ़ने लगता है। जैसे श्रील प्रभुपाद जी, यदि वो भक्ति करके संतुष्ट हुए होते तो 70 के आयु में वो भारत छोड़कर, वृंदावन छोड़कर, सभी साधु संत चाहते हैं कि वृद्धावस्था में वृंदावन में वास करें, और श्रील प्रभुपाद जी संन्यास लेकर वृंदावन को छोड़कर पाश्चात्य देश आए। क्या कोई ये कहेगा कि उनमें पैशन की कमी थी, एम्बिशन की कमी थी? जितना पैसा प्रभुपाद जी ने बनाया, जितने मंदिर उन्होंने बनाए, जितनी संपत्ति 10 साल में even from a business point of view जो उन्होंने बनाया, बड़े-बड़े बिजनेसमैन नहीं बना पाते। क्योंकि डिफरेंस ये है, प्रभुपाद में भक्ति शक्ति थी which made him passion, passionate with the compassion. तो we can say compassion can be defined as the passion with the right compass. एक प्रॉपर कंपस हो, प्रॉपर डायरेक्शन हो और पैशन हो, कम पैशन।
वाह,
और जब भक्तिहीन भाव होती है तो पैशन होता है, पर वो नेगेटिव, वो राजसिक हो जाती है कि मेरा उद्धार हो और कोई और आगे चले ना जाए तो इनसिक्योरिटी बढ़ जाती है। जो मुझे आगे ले जाए उससे मित्रता होती है, जो मेरे, मेरे रास्ते को काटे, मेरे पतंग को काटे तो उससे शत्रुता हो जाती है और इससे हृदय बहुत खिन्न हो जाता है। तो भक्ति always does good to us.
Amazing, that was a very nice analogy of compassion. मतलब काफी अच्छा एग्जाम्पल दिया आपने। अ, आगे बढ़ते हुए, आजकल हमारे जीवन में इतने सारे, अ, टेक्नोलॉजी है, इतनी सारे डिवाइसेस हैं, हम अपने जीवन में इतने, अ, खासकर पिछले 2-3 सालों में जहां हमारी फिजिकल मूवमेंट रेस्ट्रिक्ट हो गई है ड्यू टू ऑब्वियस रीजंस, तो हम अपने जीवन में टेक्नोलॉजी पे काफ़ी डिपेंडेंट हो गए हैं, टेक्नोलॉजी से काफ़ी एक्सपोज्ड हो गए हैं। आजकल हम अपने जीवन में काफ़ी डिफिकल्टी फाइंड करते हैं इस चीज़ को मैनेज करने में। अगर हम कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जिस मोबाइल उठाते हैं किसी कॉल के लिए और फिर कई सारी ऐप्स हैं उसमें हम सिर्फ स्क्रॉल करते करते ही हमें पता नहीं चलता कि 1-2 घंटे चले गए। कई बार हम कई सारे, अ, चीज़ों में हम बहुत ही समय वेस्ट कर देते हैं, But at the same time वो इम्पोर्टेंट भी है, हम उसको एक्सट्रीम स्टेप पे छोड़ भी नहीं सकते।
हम्म।
तो आज जो इतना टेक्नोलॉजी एडवांस हो रहा है, हम अपने जीवन में इसको किस तरह से मैनेज करें कि हमें भक्ति पे उसका नेगेटिव असर ना पड़े? मैं चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों को इसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, first of all the person has to know, व्यक्ति को स्वयं इंट्रोस्पेक्ट करके देखना है कि मेरे 24 आवर्स में कहां कहां समय मैं व्यर्थ में गंवा रहा हूं। This is very important. जब तक हम इस द, इस धरा से प्रारंभ ना करें, इस स्थिति से प्रारंभ ना करें, फिर आगे बहुत मुश्किल है। कई बार शास्त्र, शास्त्र के बात बोले जाते हैं, हम सुन भी लेते हैं, पर जीवन में आत्मसात करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि हम अपने आप को पढ़ते नहीं। देखिए, स्वाध्याय के दो अर्थ हैं। एक तो स्वयं शास्त्र को पढ़ा जाए, अध्ययन किया जाए, और दूसरा अर्थ है शास्त्र को पढ़कर खुद की पढ़ाई की जाए। मैं किस दश-, दशा में हूं, किस धरा में हूं, किस तिथि में हूं, किस परिस्थिति में हूं, स्व अध्ययन कि मैं देखूं कि मैं कितने बजे उठ रहा हूं, कितने बजे सो रहा हूं और कितने, कितना समय मेरा व्यर्थ बातों में चला जाता है, फोन में चला जाता है। यदि हम देखें तो on an average a person spends between 4 to 8 hours, it is shocking, 4 से 8 घंटे ऑन द सेल फोन। और मैं ये इंपॉर्टेंट कामों के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं सोशल मीडिया की बात कर रहा हूं। कोई इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, फिर स्नैपचैट में, व्हाट्सएप में, फिर कहीं और भी नाम है मैं शायद जानता भी नहीं हूं, पर, पर घंटे निकल जाते हैं रील्स देखने में, छोटे-छोटे वीडियोस देखने में। बनाने वाले पैसे बना रहे हैं, देखने वाले बस समय भी गवा रहे हैं, अपनी प्रोडक्टिविटी भी गवा रहे हैं। तो ये पहली बात हमें जाननी है, because distraction is the greatest cause of failure. हम जन्म से, we are not born as failures, we are born as winners. क्यों? हमारे पिता कौन है? नरसिंह देव हैं। और जो सिंह का बेटा होता है वो बकरी नहीं होता, वो भी सिंह होता है। <laughs> हम सब भगवान के अंश है ना, हम नरसिंह देव के बच्चे हैं, तो हम दहाड़ने के लिए पैदा हुए हैं, हम सिंह बनने के लिए तैयार हुए हैं, पर हम बकरी की तरह आवाज कर रहे हैं क्योंकि we are distracted, we are not realising our true potential. तो हमें डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना है। We have to first make a quadrant in our life, 4 quadrant. कि पहली बात, चौबीसों घंटे में मैं कितना समय ऐसे कामों के लिए देता हूं जो महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है एंड अर्जेंट है, मतलब मुझे करना ही है। फिर कितना समय मैं उन चीजों के लिए देता हूं जो इंपॉर्टेंट है बट नॉट सो अर्जेंट, मतलब ये अगले हफ्ते भी की जा सकती है, महत्वपूर्ण है पर इतना अर्जेंट नहीं। फिर तीसरा क्वाड्रेंट वो जो अर्जेंट है पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आज करनी है पर वो ना करो तो भी ठीक है। और चौथा क्वाड्रेंट ऐसा जो इंपॉर्टेंट भी नहीं और अर्जेंट भी नहीं। और दुख की बात यह है कि हमसे अधिकांश लोग, हम सब यदि हम परख कर देखें, जांच कर देखें, हम देखेंगे हमारा जीवन चौबीसों घंटे में 6, 8, 10 घंटे वो चौथे क्वाड्रेंट में जाता है, जहां पे हम व्यर्थ की बातें करते हैं, पर निंदा करते हैं, स्व प्रशंसा करते हैं, ऐसे ग्रंथ पढ़ते हैं जिससे भक्ति पोषित नहीं होती, भक्ति में प्रगति नहीं होती और भौतिक दृष्टिकोण से भी कोई लाभ नहीं। ऐसे चीज देखना, ऐसे चीज बोलना, ऐसे बातें करना, अम, काफी समय व्यर्थ में चला जाता है। तो this is very very important. We have to first make this, uh, self introspection. हमें देखना है और एक बार वो जान ले फिर मेक अ सिस्टमैटिक प्लान। मैं करता हूं प्रत्येक दिन, every day I plan my day. मेरे पास एक प्लानर है, एक डेली प्लानर है, एक डायरी है, और रात को मैं सोने से पहले लिखता हूं कि अगले दिन का स्केड्यूल मेरा कैसा है, और मैं उसमें लिखता हूं और फिर एक नियम बनाता हूं कि इस 12 बजे से पहले ये, ये काम को करना है, फिर 2 बजे से पहले इन कामों को करना है, 6 बजे शाम को पहले ये कामों को करना है। If you plan then everything is possible. Failing to plan is planning to fail.
Planning to fail.
This is very very important. तो डिस्ट्रैक्शंस के बीचों बीच रहते रहते हम भक्ति कर सकते हैं, और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है गीता।
गीता प्रभु ने संदेश दी कहाँ? मंदिर में नहीं, कोई कंदर में, कोई गुफा में नहीं, एक रणभूमि में। अर्जुन को यह समझाते हुए कि हे अर्जुन, जीवन एक रणभूमि है, यहाँ अस्त्र शस्त्र का प्रहार प्रकोप चलता रहता है, आक्रमण चलता रहता है, और वहाँ बीच में रहते रहते we should be able to use the principles of Bhagavad Gita. This is why the Pandavas, the head of the Pandavas, जो प्रमुख है पांडव के, उनका नाम था युधिष्ठिर। युधिष्ठिर का अर्थ है जो युद्ध में स्थिर रहते हैं, वो है युधिष्ठिर। जीवन रूपी युद्ध में जो मन रूपी अस्त्र का प्रयोग करके, भजन करके स्थित प्रज्ञ रहे, स्थिर रहे, वो ही युधिष्ठिर। तो ये युधिष्ठिरता हम सब प्राप्त कर सकते हैं केवल फोकस से। Take your mind away from the distraction and plan and execute. Success is ready.
Amazing. तो दर्शकों, अगर हम भी अपने जीवन में सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो हमें एक दिन पहले अपने अगले दिन का प्लान जरूर करना चाहिए, क्योंकि जैसे प्रभु जी ने कहा कि if you are failing to plan, you are planning to fail. ये हमारी भौतिक चीजों के लिए और आध्यात्मिक चीजों के लिए दोनों के लिए काफी वैलिड है। अगर आप बड़ी-बड़ी मैनेजमेंट स्टडीज देखेंगे उसमें भी ये कहा जाता है कि आपको अपना दिन अच्छे से प्लान करना है, वरना कोई और आपका दिन प्लान करेगा। अगर आप अपना दिन प्लान नहीं करेंगे तो आप किसी और के दिन का प्लान बन जाएँगे, जिसमें कि आपका समय काफी व्यर्थ हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हुए आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि हम कई बार अपने जीवन में ऐसे ग्रंथ पढ़ते हैं जो कि हमें भक्ति में, अ, आगे नहीं बढ़ाते। अब ये जो ग्रंथ हैं ये आज से कई सालों पहले लिखे गए थे। अ, इनमें जो उदाहरण है वो आज की ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के उदाहरण नहीं है, तब के उदाहरण है जिसमें अधिकांश राजाओं के एग्जाम्पल और काफी सारी ऐसे एग्जाम्पल्स होते हैं जो आज प्रैक्टिकली रेलेवेंट नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि हम अपनी रुचि ग्रंथों में किस तरह से बढ़ाएँ, क्योंकि अधिकांश लोगों को ऐसा लगता है कि भगवत गीता, भागवतम इत्यादि चलिए अच्छे ग्रंथ हैं, आध्यात्मिक ग्रंथ हैं, बट आज प्रैक्टिकल नहीं है, क्योंकि आज हजारों साल पहले जो प्रॉब्लम्स थी आज प्रॉब्लम्स बदल चुकी हैं, उनके सॉल्यूशंस हमें इन किताबों में कैसे मिलेंगे, ऐसी लोगों की सोच है।
हम्म।
आप इतना ज्यादा अध्ययन करते हैं ग्रंथों का और आपकी इतनी रुचि भी है, तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को बताइए कि हम किस तरीके से अपनी ग्रंथों के अंदर रुचि बढ़ा सकते हैं।
इस विषय में मुझे एक बहुत सुंदर संदर्भ स्मरण हो रहा है कि महाराणा प्रताप के विषय में तो हम सब सुने हैं, बहुत बड़े राजा थे। अब यदि उनके विषय में सुना जाए तो, तो ऐसा लगता है कि ये कपोल कल्पित है।
वैसे ऐसे राजा थे कि नहीं, किसने देखा? हम जानते हैं कि ऐसे राजा थे, पर इसीलिए विश्वास नहीं होता क्योंकि महाराणा प्रताप के जीवन में ऐसे कहा गया कि उनका जो शारीरिक जो कवच था, आर्मर जिसको कहते हैं, that used to weigh hundred kilos.
थे। Correct.
Hundred kilo के वजन को धारण करके वो युद्ध करते थे और उनके हाथ में जो अस्त्र होता था, त्रिशूल होता था या शूल होता था, जो स्पीयर होता था, जो भी आयुध होते थे, that used to be 80 kilos. तो कवच 100 किलोस, हाथ में 80 किलोस, और ये सब चलते नहीं, घोड़े पर बैठकर, वो भी पर्वत के शिखर पर, और घोड़े का फिर एक पैर टूट जाता है और तीन पैर में होकर वो घोड़ा छलांग लगाकर दूसरे ओर जाता है। तो अब ये सुनो तो किसी को लगता है this is a very good perfect recipe for a fairy tale, मतलब ये तो मानो किसी ने <laughs> मन से उसको कल्पित करके लिख दी है, but it's actually true. So first of all, just because we can't believe something that doesn't mean it doesn't exist और it didn't exist.
Correct.
हमें विश्वास नहीं होता, उसका ये अर्थ नहीं कि वो वास्तविक इतिहास नहीं है। तो अभी शास्त्र में देखा जाए, इतिहास की बात की जाए तो रामायण में बहुत सुंदर संदर्भ है। दो व्यक्तियों का उल्लेख है, एक है, एक है रावण जिनका नाम है दशमुख, क्योंकि दस सिर था उनको, और दूसरे हैं दशरथ। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि शास्त्र के प्रति रुचि जागृत हो जाएगी इस उदाहरण सुनने से। एक पक्ष में है दशमुख रावण और दूसरे पक्ष में है दशरथ, प्रभु राम के पिता। एक है लंका के राजा और एक है अयोध्या के राजा। अब दोनों में भेद देखिए, भेद क्या है? दोनों के नाम में दश है, <laughs> दस का अर्थ है दस। इसका अर्थ क्या हुआ? दशमुख रावण के दस मुख थे। अब मुख किस बात की प्रतीक है? भोग वृत्ति की प्रतीक, कि I want to enjoy constantly. नेत्रों से मैं कुछ देखूं, कानों से मैं कुछ सुनूं, अब कुछ चखने के लिए कुछ चटपटा खा लूं, मतलब दसों इंद्रियों से जो भोग विलास करने के लिए बाहर देखते रहें, बहुत उत्सुकता से बाहर भोग की ओर देखें, वो है दशमुख, क्योंकि उनके दस सिर हमेशा भोग वृत्ति की ओर देखते थे, इतना कि कोई सीमा नहीं, परस्त्री का अपहरण करके ले आए रावण, ये दशमुख। ऐसी यदि प्रवृत्ति हो तो क्या होगा? हम ऐसे रा, रा, राज्य में रहेंगे जिसका नाम है लंका। लंका का अर्थ है रोना, दुख का अनुभव करना। यदि हम दशमुखी प्रवृत्ति में रहें कि केवल भोग वासना, केवल भोग वृत्ति, दूसरों, दूसरों की स्त्री का अपहरण करे, दूसरों की हत्या करे, दूत हनुमान जी के पूंछ में आग लगा, यदि इतनी परिस्थिति हो गई हमारी और चरित्र हमारा इतना गिर गया, तो हम लंका में रहेंगे, रोने धोने में रहेंगे, और अंतिम जाकर अंतिम कड़ी होगी ये कि हम जीत नहीं पाएंगे, मृत्यु को पालेंगे, हम पराजित हो जाएंगे। एकदम विपरीत, अयोध्या के राजा कौन? दशरथ। अब रथ का एक अर्थ है रथ, चैरियट, मतलब वो दस चैरियट से लड़ पाते थे, युद्ध कर पाते थे, इसलिए उनका नाम था दशरथ। पर रथ का एक और अर्थ है, और वो अर्थ क्या है? इंद्रियाँ। जो दसों इंद्रियों को संयम में रखे वो व्यक्ति कहाँ रहता है? अयोध्या नामक राज्य में रहता है। अयोध्या का अर्थ है जहाँ युद्ध नहीं होता, होता मतलब शांतता का अनुभव। और जहाँ व्यक्ति शांतता का अनुभव करता है, प्रभु स्वयं पुत्र के रूप में अवतार लेते हैं ऐसे व्यक्ति के चरित्र में, प्रभु राम। तो एक बात है कथा को सुनना, और एक बात है उनमें से शिक्षा जो है या उपदेश जो है, जो दैनिक जीवन में हम उतार सकें, ऐसे बातों को चयन कर करके जीवन में उतारना। तो ये मैं कहूँगा कि शास्त्र की जो कथाएँ हैं ये मनोरंजक हैं, they are interesting to the ear, but when you learn lessons out of them, her character, हर पात्र से, हर परिस्थिति से, हर कहानी से, अलग-अलग दृष्टिकोण से जब हम अलग-अलग लेसन्स ले पाते हैं, तो केवल मनोरंजक नहीं, वो आत्मरंजक हो जाता है। व्यक्ति becomes, person becomes very very happy. तो जब हम उन परिस्थितियों से गुजरते हैं, तब इन कथाओं के जो शिक्षण हैं, जो अलग-अलग उपदेश हैं, they come handy, they come useful. हर परिस्थिति में एक ही कारण है दुख का, वो हो मन। We can have difference in science and technology and external situations, but the main thing that defines happiness is the state of mind. कोई व्यक्ति, जैसे हम बहुत बार सुने हैं इस कथा को, यदि किन्हीं के जूते में या चप्पल में यदि कंकड़ घुस जाए या पत्थर घुस जाए, वो व्यक्ति कितने भी राजमार्ग में क्यों ना चले, उसको दुख की अनुभव होती है, क्योंकि वो कंकड़ कहाँ है? जूते के अंदर है। उस प्रकार जूता रूपी ये शरीर के अंदर कंकड़ हमारा मन यदि हो और वो हमेशा विचलित रहे, हम बाहर के राजमार्ग में भी क्यों ना चले, even if we have everything with us, we are a multi billionaire externally, because there is a stone in the shoe, हम जहाँ भी चलते हैं जीवन में केवल दुख का अनुभव होता है। भक्ति क्या करती है, शास्त्र क्या करता है, इस मन को पवित्र बना देता है, उस जूते से कंकड़ को बाहर निकाल देता है। तो होता यह है कि यदि बाहर दुखद परिस्थिति भी क्यों ना हो, व्यक्ति सुख का अनुभव करता है। और अंतिम उदाहरण ये रहेगा महाभारत से कि एक पक्ष में है दुर्योधन और दूसरे पक्ष में है युधिष्ठिर। दुर्योधन के पास सब कुछ था, भोग, ऐश्वर्य, सब कुछ, पर क्योंकि उसमें मन संतुलित नहीं था, संयम में नहीं था, दुख का अनुभव कर रहा था दुर्योधन। और युधिष्ठिर महाराज क्योंकि भक्ति कर रहे थे, वन में थे, अज्ञातवास में थे, घर जल गया, पत्नी पर, अ, दुशासन ने राज्यसभा में अपराध किया, बच्चों की हत्या हुई, भीमसेन को विष तक पवाया गया, फिर भी युधिष्ठिर महाराज भक्त श्रेष्ठ हैं। क्यों? क्योंकि मन नियंत्रण में था। तो शास्त्र पढ़ने से कहानी मनोरंजक लगती है और लेसन्स लेकर जीवन में उतारने पर आत्मरंजक हो जाता है, मन पवित्र हो जाता है और हर, हर परिस्थिति में व्यक्ति सुख का ही अनुभव करता है।
अमेजिंग। आपने एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया जिसमें कि हमें ये समझ आता है कि अगर हमें बाहरी तौर से अगर हम एकदम निपुण हैं, हमें सब तरह का कंफर्ट है, अगर हमारा मन डिस्टर्ब्ड है तो हम शांत नहीं रह पाते। बट अगर हम, हम आजकल के माहौल देखें, आजकल पिछले कुछ सालों से दुनिया में इतनी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं जिसमें कि बाहरी रूप से हर चीज बिगड़ ही चुकी है।
हम्म।
अभी हाल ही में कई सारी देशों के बीच में युद्ध हो रहा है। अब ये कहना गलत नहीं होगा कि हमारे इतने साल, इतने जो दो तीन सालों से जो इतनी बड़ी महामारी चल रही है, उसने भक्तों को इफेक्ट नहीं किया। ये कहना भी गलत नहीं होगा कि जितने भी देशों के बीच में वॉर हो रही है उसमें भक्त इफेक्ट नहीं हो रहे। तो कई बार हम ऐसा देखते हैं कि हम भक्ति चाहते हैं करना, बट हमारा जो बाहर का माहौल है वो इतना खराब हो जाता है, फिर हम ये सोच, सोचने लगते हैं कि यार भक्ति भी कर रहा हूँ तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है लाइफ में। तो इसका रेलेवेंस क्या है हमारे लाइफ में? हमें भक्ति ऐसे दुखों से जो कि हमारे कंट्रोल में है नहीं, हम कुछ कर नहीं सकते, हम बीमारियों को, देशों को बदल नहीं सकते, हम जहाँ पैदा हुए हैं वहां बदल नहीं सकते, हम अपने सर्कमस्टांसेस बदल नहीं सकते, पर हम भक्ति कर सकते हैं। और अगर हम थोड़ी बहुत भक्ति भी करते हैं तो हमारे बाहर के एनवायरनमेंट हमें सपोर्ट नहीं करता। जब हम और कोशिश करते हैं और कोशिश करते हैं तो हम फेल हो जाते हैं। एक सुबह जल्दी उठने से लेके एक छोटे-छोटे जो भी भक्ति के नियम होते हैं वो फॉलो करना हमारे लिए इतना डिफिकल्ट हो जाता है लाइफ में। तो हम कैसे समझ सकते हैं कि भक्ति हमें आगे बढ़ने के लिए कुछ शक्ति दे, जिससे कि हम ये सब जानते हुए ना कर रहे हैं जो आज हम उसे जानते हुए कर सकें। मैं चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों को इसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, एक स्प्रिंग जब होता है, कोई स्प्रिंग ले लें, स्प्रिंग को जितना दबाएं वो उतना ही उछलता है। ये पहला उदाहरण। दूसरा उदाहरण, एक एरो को देख लीजिए। एक कोई हंटर होगा, शिकार के लिए चले जाए शिकारी, तो हाथ में बाण धनुष लेकर चले, तो जो एरो को जितना पीछे खींचता है उतने ही गति से, उतने ही तेजी से वो एरो दिशा की ओर चले जाता है, अपने गंतव्य स्थली तक चला जाता है। तो इन दो उदाहरण से हम जान पाते हैं, जो भक्त होते हैं, परिस्थिति कितनी भी दुखद क्यों ना हो, स्प्रिंग की तरह दबाए, जितनी मात्रा में परिस्थिति दबाती है उतनी ही मात्रा में भक्त छलांग लगाकर प्रभु के चरणों में चले जाते हैं। जितना, जितनी माया शक्ति व्यक्ति को बाण की जैसे पीछे खींचती है, उतने ही स्पीड में व्यक्ति आगे चले जाता है। तो ये कह सकते हैं कि बाहर के परिस्थिति में हमें कंट्रोल नहीं है। We can not change the circumstance outside, but we can definitely change our consciousness towards our circumstance, our dependence on Krishna. जितने इन आर्त भाव से हम प्रभु के चरणों में आश्रित होते हैं, हर परिस्थिति में वो बदल जाती है। जब भक्ति नहीं होती, हमारे पास शेल्टर नहीं है, हम किनके पास जाएं, हम किनके विषय में बोले, कहां, इधर we get into criticism, blaming, complaining. परंतु भक्त ऐसा नहीं करता। वो बाहर सर्कमस्टेंस चाहे जो भी हो, कॉन्शियसनेस बदल लेता है। जैसे कि यदि बारिश हो तो हम बारिश तो रोक नहीं पाते, पर एक छाता रखने पर होता यह कि हम भीगते नहीं। तो भक्ति करने से होता यह कि बाहर युद्ध हो, बाहर प्रतिकूल परिस्थिति क्यों ना हो, व्यक्ति भक्ति रूपी छाते के नीचे खड़ा रहता है और प्रभु के चरणों में आश्रित रहता है, जो है प्रभु आप मेरी रक्षा करो। जैसे गजेंद्र जी, क्या हम कह सकते हैं कि गजेंद्र के जीवन में दुख नहीं आया? क्या हम कह सकते हैं कि प्रहलाद के जीवन में दुख नहीं आया? क्या हम कह सकते हैं कि द्रौपदी के जीवन में दुख का अनुभव नहीं हुआ? भागवत में तो ये एक कनेक्शन पाया जाता है कि जो भी भक्ति करते हैं उनका एक परीक्षा, परीक्षा होती है, एक, एक टेस्टिंग होता है, और वो सब दुख की परिस्थिति से गूंजते हुए। पांडव देख लीजिए, पांडवों के जीवन में क्या कहना, पूरा महाभारत ये प्रमाण है। तो जो भी भक्त हैं वो ऐसे दुखद परिस्थिति से चलते चलते हम्म, प्रभु से और प्रेम करते हैं और आश्रित होते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि the, the personality who is getting me through the test is the one who will protect me. जैसे कि कोई अगर एक कराटे स्कूल में चले जाए तो टीचर क्या करता है, कई बार अपने ही स्टूडेंट को वो पंच मारता है या किक मारता है और स्टूडेंट गिर जाता है, पर स्टूडेंट कभी ये नहीं सोचता कि मैं द टीचर हेट्स मी. वो टीचर इसलिए पंच मार रहे हैं, वो कराटे के जो टीचर हैं इसलिए पंच मार रहे हैं ताकि जो स्टूडेंट है और बेटर हो सके, ताकि वो एक्चुअल फाइट में प्रोटेक्ट कर पाए अपने आप को। तो टीचर जब पटक लेते हैं स्टूडेंट को नीचे, तो स्टूडेंट जानता है कि वो हितैषी हैं और कर रहे हैं ताकि वो स्टूडेंट बेटर हो जाए। उसी प्रकार जो भक्ति करता है वो प्रभु से बाहरी चे-, परिस्थिति चेंज करने के लिए नहीं माँगता, पर यही माँगता है, प्रभु हर परिस्थिति में, जो भी परिस्थिति क्यों ना हो, you are bringing me to that situation only to make me better. आप मुझे और बेहतर बनाने के लिए कर रहे हैं। स्कूल में भी जो परीक्षा होती है, it is only to make sure that the student becomes better. तो life is like that, life is ongoing journey with test, and those who do bhakti, जो भक्ति करते हैं वो और, और, और प्रगति करके अग्रसर हो जाते हैं और सुख की अनुभूति करते हैं, क्योंकि प्रभु के चरण में उनका जो आश्रय है और दृढ़ होने लगता है।
अमेजिंग। तो दर्शकों, आप अपने जीवन में शायद सर्कमस्टांसेस चेंज ना कर पाए, अपने हालात चेंज ना कर पाए, अगर आप भक्ति में रहेंगे तो आप अपनी कॉन्शियसनेस को तो संभाल के जरूर रख पाएँगे। और भक्ति का बस यही फायदा है कि आप कितनी भी डिफिकल्टी में रहें, आपको सही कॉन्शियसनेस मिल जाती है उस डिफिकल्टी से ऊपर उठ के उसकी सोल्यूशन पाने के लिए। Wonderful, thank you so much Prabhu ji, आपने इस चीज के बारे में बताया। तो अब हम बढ़ेंगे हमारे क्वेश्चन आंसर राउंड की तरफ। दर्शकों, आप अपने क्वेश्चंस के साथ रेडी रह सकते हैं। अब समय आ गया है कि हम आपके लाइव क्वेश्चंस लेंगे इस शो के ऊपर, और हमारा पहला प्रश्न हमारे ऑडियंस की तरफ से आ रहा है।
श्वेता पाई जी की तरफ से पूछते हैं कि elders around me blindly believe in many customs and I find it difficult to digest such patriarchal methods, how to adjust with it. तो ये जानना चाहते हैं कि इनके जो बुजुर्ग हैं, आजू बाजू जो बुजुर्ग हैं, वो बहुत सारे कस्टम्स पे बिलीव करते हैं और इनको बहुत मुश्किल होता है इन कस्टम्स को फॉलो करना। सो ये किस तरीके से अपने आप को एडजस्ट कर सकती हैं?
यशास्त्र विधिमुत्सृज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिम अवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम तस्मात् शास्त्रम प्रमाणम ते कार्याकार्य व्यवस्थितम। गीता में कहा गया जो शास्त्र सम्मत है उसका पालन कीजिए और जो शास्त्र सम्मत नहीं है उसको त्याग दीजिए। बहुत सरल है। If you if if there is no spirit behind it, it cannot be called spiritual. Without the spirit it only is a ritual. तो जो स्पिरिचुअल है, शास्त्र सम्मत है, उसको ग्रहण कीजिए और जो रिचुअल है उसको छोड़ दीजिए।
Amazing, that was short and sweet. हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है दृष्टि जी की तरफ से, पूछते हैं कि how see Krishna in everything, we know he is with us but how to see him. तो ये जानना चाहती हैं कि हम कृष्णा को हर चीज में किस तरह से देख सकते हैं। हम ये जानते हैं कि वो हमारे साथ हैं और हर चीज में, बट हम इन्हें देख कैसे सकते हैं?
हर परिस्थिति में यही नियम बनाना है कि जो भी मुझे जो भी कुछ दे रहा है वो प्रभु ही दे रहे हैं, ये सब केवल निमित्त है। यदि कोई रोटी लाकर दें, दो रोटी दें सब्जी के साथ, हमें thank you बोलना है वो माता जी को, पर प्रभु को कहना है प्रभु भजन किए बिना आज मुझे आप रोटी दे रहे हैं। कोई आकर हमें बैग गिफ्ट करे, हमें thank you बोलना है वो प्रभु जी से जिसने बैग गिफ्ट किया, पर अंदर ही अंदर प्रभु से कहना है प्रभु आपने ही तो उनको प्रेरणा दी कि मुझे आकर ये बैग दे, वो तो केवल निमित्त है। इस प्रकार हर क्षण, हर परिस्थिति, हर इन्वॉल्वमेंट, हर रिलेशनशिप में केवल प्रार्थनात्मक भाव with gratitude we will be able to see Krishna.
Amazing. तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है अस्मिता श्रीवास्तव जी की तरफ से, पूछते हैं कि प्रभु जी जब सिचुएशन बिल्कुल हाथ से निकल गई हो और बहुत कर्ज में डूब गए हो, सुसाइड का ख्याल आए तो क्या करें, प्लीज गाइड।
देखिए ये बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि आपका जो शरीर है ये प्रभु की बहुत बड़ी देन है, बहुत बड़ी भेंट है। ऐसी कोई परिस्थिति नहीं जो आप पार ना कर सके। देखिए मैं एक उदाहरण बता रहा था इस टॉक शो में आज कि पिता जब बच्चे को फेंकते हैं ऊपर तो पिता पिता धरते हैं। तो इसी उदाहरण में मैं एक बात कहना चाहूंगा, पिता उतना ही फेंकते हैं जितना वो बच्चा ले पाता है। बच्चा अगर एक साल का हो, पिता उसको कॉस्मिक क्रिएशन में नहीं भेजेंगे, <laughs> वो सीलिंग पे नहीं मारेंगे, वो बस इतना सा ले लेंगे। बच्चा थोड़ा बड़ा बड़ा हो जाए तो और थोड़ा। कहने का आशय ये है कि दो बातें हैं, प्रभु जब परिस्थिति फेंकते हैं हमें उतना ही देंगे जितना हम ले पाएंगे, और जब हम उनके आश्रित हों तो जो फेंकते हैं वही हमें धरेंगे। तो आप कभी सुसाइड के विषय में ना सोचें, ये ये बहुत बड़ा पाप है। मानव शरीर बहुत बड़ी भेंट है, इसका सदुपयोग कीजिए।
तो इस इस शो के फॉर्मेट और समय के अभाव के कारण हम आपका निजी प्रश्न शायद और समय में ना दे पाएं, बट आप हमारे कॉल सेंटर में कॉल कर सकते हैं, जहां पे कि सुबह आठ बजे से रात के आठ तक हमारे स्पिरिचुअल काउंसलर्स आपको जरूर मदद कर सकते हैं। आप इन काउंसलर्स को कॉल करके व्यक्तिगत रूप से अपनी प्रॉब्लम्स बता सकते हैं और आपको इसका स्पिरिचुअल सोल्यूशन जरूर मिलेगा। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है देवप्रिया पॉल जी की तरफ से। पूछते हैं कि can a female devotee stay unmarried for her whole life if she is comfortable with it? Is marriage a necessity or an option? Can she depend on Krishna forever instead of depending on her husband? तो जानना चाहते हैं कि क्या एक स्त्री बिना शादी किए पूरा जीवन रह सकती है अगर वो कंफर्टेबल है तो? क्या आ, शादी करना, विवाह करना एक जरूरत है, एक जरूरी चीज है या एक ऑप्शन है? और क्या वो पूरी जीवन अपने पति पे डिपेंडेंट रहने के बजाय कृष्णा पे डिपेंडेंट होके रह सकती हैं?
देखिए, हम सब के कई सारे नीड्स हैं। एक स्पिरिचुअल नीड है, एक इमोशनल नीड है, एक फिजिकल नीड है। तो we have to be in a situation where all those needs can properly be fulfilled in a spiritual धार्मिक प्लेटफॉर्म। अभी भगवान श्री कृष्ण को आश-, आश्रय ग्रहण करके बहुत उत्तम बात है, तो एक इमोशनल एक, एक, अ, स्पिरिचुअल कनेक्शन अवश्य है। But if you have emotional needs, whom do you want to talk to? You will see, you will talk to Krishna, but the deity will not respond. ऐसा हो सकता है कि विग्रह सामने से उत्तर ना दे, तो हताश हो जाएंगे, उदास हो जाएंगे। इसलिए एक बहुत सुंदर, अ, एक मैरिज जो है, विवाह है, एक बहुत सुन-, सुंदर, अ, भगवान की ओर आय, भ-, भगवान के प्रति तरफ से एक आयोजन है, जिससे हम एक, अ, स्त्री और पुरुष साथ आकर they have compatibility, they have friendship. Also the, the woman, the lady may have a desire कि मैं माँ बनूं, मेरे बच्चे हो, तो ये डिजायर आगे आ सकता है। तो शायद अभी उम्र के, अ, वजह से हम शायद ऐसे ना सोच पाए, पर when the time is right, emotionally we feel, physically we feel, एक नीड होता है हर स्त्री को कि मैं भी माँ बनूं, फिर मेरा एक पति हो, मेरे बच्चे हो, घर हो, and in that emotional environment, in that comfortable environment मैं प्रभु की भक्ति कर पाऊं। तो आप देख लीजिए, आप अपने आप को परख कर देख लीजिए, पर अधिकांश यही पाया जाता है। इसलिए विवाह का जो ये प्रभु के द्वारा धर्म अनुष्ठान जो है, ये, अ, अधिकांश प-, बताया जाता है।
तो विवाह में ये भी कहा जाता है कि आप विवाह में जब विवाह के गृहस्थ जीवन में जाते हैं तो आप दोनों साथ में भगवान को सेंटर में रख के अपनी गृहस्थी आगे बढ़ा सकते हैं। तो विवाह करने से आपकी भक्ति कभी कम नहीं होगी। इनफैक्ट आप साथ में बहुत कंफर्टेबली अपनी सारी नीड्स पूरी करके भक्ति कर पाएंगे। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है जेम्स मॉर्गन जी की तरफ से। पूछते हैं कि recently I heard your lecture on chanting our way back to Godhead. It is so inspiring. I am chanting 25 rounds since 3 weeks. If I chant regularly, it takes 36 years for me to complete 3.5 crores times Hare Krishna. After that, how many rounds I have to chant to go back to Godhead? I am 29. तो इन्होंने रिसेंटली आपका एक लेक्चर सुना था chanting on our way back to Godhead, जिससे कि बहुत इनको प्रेरणा मिली। अभी ये 25 राउंड्स चैंट करते हैं पिछले 3 वीक से, और इनकी कैलकुलेशन के हिसाब से शायद आपने उस लेक्चर में बोला है कि 3.5 करोड़ टाइम्स अगर हम भगवान का नाम लें तो हम बैक टू गॉडहेड जा सकते हैं। इनको 36 इयर्स लगेंगे ये करने के लिए। आज ये 29 के हैं, तो और कितने राउंड्स इनको चैंट करने पड़ेंगे भगवान के पास वापस जाने के लिए? Very sweet question.
<laughs> देखिए, ये तो कली संतारण उपनिषद ने कहा कि, अ, साढ़े तीन करोड़, अ, सार्ध त्रिकोटि, मतलब साढ़े तीन करोड़ बार यदि कोई हरे कृष्ण महामंत्र जपे तो सर्व पापै प्रमुच्यते, सभी पापों से वो मुक्त होता है। परंतु श्रील प्रभुपाद जी का जो नियम था ये इससे भी ऊंचा है। प्रभुपाद जी समझाते थे कि हमें रुकना नहीं है, हर क्षण हर श्वास प्रभु का नाम लेते रहना है। कीर्तनीय सदा हरि, रुकना नहीं। हम कोई संख्या का गेम नहीं खेल रहे हैं कि हे प्रभु साढ़े तीन करोड़ हो गए आप दर्शन दे दो। नहीं, ये प्रेम का मार्ग है, ये एक आसक्ति वाली मार्ग है कि हे प्रभु आप मुझे मिलो ना मिलो, मैं आपको पुकारते रहूंगा। माँ किचन में कितना भी काम क्यों ना करे, बच्चा तो रोता रहता है माँ के लिए, इतना रोता है। माँ कई बार आके कोई खिलौने लगा के चली जाती है, फिर बच्चा आर्त भाव से पुकारता है, माँ सब छोड़कर भाग कर आती है। तो देखिए, ये मानो ऐसा प्रश्न हुआ कि बच्चे को कितने बार रोना होगा ताकि माँ आए। नहीं नहीं, कितने बार की बात नहीं है, किस उत्कंठा से, किस व्याकुलता से, किस आर्तनाद से पुकारनी है कि हे प्रभु मुझे, हे मई, जैसे बच्चा अगर रोए, मैया मुझे कुछ खिलौना नहीं चाहिए, मुझे आप चाहिए। यदि इस भाव से बच्चा पुकारे भक्त, तो प्रभु क्यों नहीं आएंगे। तो प्रभुपाद जी का तो नियम था कि हर क्षण नित्यम भागवत सेवया, अर्थात सतत, अनन्याश्चिंतयन्तु माम, कुछ और चिंतन ना करते हुए केवल प्रभु से आसक्त रहना। सततम कीर्तयन्तो माम, देखिए सदा, सततम, नित्यम, ये सब शब्दों की यही परिभाषा है कि सतत चलता रहे। तो ये तो एक संख्यात्मक भाव हुआ, पर हमारा तो नियम प्रेम का मार्ग है ना, तो सदा सर्वदा हर क्षण प्रभु के स्मरण में हम ये करें, अर्पित करें।
अमेजिंग. और एक, एक कहावत भी कही जाती है कि don't try to see God but do something that God wants to see you.
तो अगर हम भगवान की भक्ति करते रहेंगे तो भगवान ज़रूर हमारी भक्ति से आकर्षित होंगे और हमें अपने दर्शन ज़रूर देंगे। तो मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि आप इतने प्रेरणा के साथ चैंटिंग कर रहे हैं। बस आप लगे रहिए और ज़रूर आप अपनी भक्ति में आगे बढ़ेंगे। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है दीक्षा गुप्ता जी की तरफ से। पूछते हैं कि मेरी भक्ति बिल्कुल स्मूथ चल रही थी, बट अब पैटा नहीं क्या हो, पता नहीं क्या हो गया, ऐसा लगता है कि जैसे कोई फोर्स है जो मुझे कृष्णा से दूर कर रही है। मैं बहुत मुश्किल से अपनी हियरिंग एंड चैंटिंग कंटिन्यू रख, रखी हुई हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए?
देखिए, शास्त्र में कई सारे उदाहरण हैं जिसके कारण भक्ति में रस कम हो जाता है। जैसे सौभरी मुनि, मैं केवल संकेत करूंगा, पूरी कथा का समय नहीं है अब, पर केवल संकेत। सौभरी मुनि जमुना के नीचे बैठे थे एकाग्र चित्त से भजन करने के लिए, पर दो मछलियों के मैथुन क्रिया को देखकर विचलित हो गए देखने से। अजामिल का एक बहुत सुंदर उदाहरण आता है, वन में गए, नेत्रों से गलत दृष्टि देखे और पथभ्रष्ट हो गए। तो सौभरी मुनि और अजामिल से यह सीख मिलती है, भक्ति के पथ में जितना भी हम भजन क्यों ना करो, नेत्रों को यदि संयम में ना रखें, यहां वहां देखें, ज्यादा मूवी देखें, ज्यादा गंदी दृश्य देखें, चित्र गलत देखें, चित्रपट गलत देखें, तो इससे भक्ति नष्ट होती है। दूसरा उदाहरण हम देख पाते हैं कि श्रवण मात्र से विश्वामित्र मुनि इतने भजनानंदी साधु, मेनका के चरण नुपुर की ध्वनि सुनकर पथभ्रष्ट हो गए। उनमें कोई निंदा नहीं कर रहे हैं, पर ये एक, एक उदाहरण वो स्वयं प्रस्तुत कर रहे हैं अपने जीवन में हमें सिखाने के लिए। तो यदि हम गंदे गालियां सुने, गंदे वाणी सुने, गंदे पिक्चर के गाने सुने, तो देख रहे हैं गंदे दृश्य, सुन रहे हैं गंदे दृश्य। और तीसरा है अन्न दोष। अन्न दोष, ये तीन बातें नेत्रों से, कानों से और मुख से। अब मुख का उदाहरण हम देख सकते हैं, मछली। मछली को पकड़ने के लिए कई बार जो फिशरमैन होता है वो एक बहुत सुंदर मीठा कुछ पदार्थ रख देता है पानी में, और मछली, मूर्ख <laughs> मछली अब पानी में तैरते तैरते सोचती है, आहा कहां से अकस्मात कुछ तैरता हुआ <laughs> एक, एक मिश्री का गोला है, पकड़ लेती है, तो वहीं हुक में अटक जाती है, उसका जीवन चला जाता है। उस एक अन्न के कारण, उस इच्छा के कारण, जिह्वा रसना की इच्छा के कारण वो प्राण को त्याग देती है। इस प्रकार क्या अन्न हम पा रहे हैं, क्या वाणी सुन रहे हैं, किस प्रकार के दृश्य देख रहे हैं, इससे ये, ये परख कर देखना है हमें, क्योंकि भक्ति इससे शिथिल हो जाती है। तो if we keep our eyes, ears and eating habits Krishna conscious and we keep the right association, भक्ति तो केवल रस बढ़ाती रहती है। आनंद अंबुधि वर्धनम प्रतिपदम, उसमें कभी घटन नहीं होता।
अमेजिंग। तो इनपुट आउटपुट का फॉर्मूला हमें हमेशा याद रखना चाहिए, जो हम अंदर डालेंगे वही बाहर आएगा। अगर हम अपने इनपुट को एकदम मैनेज कर लें तो हमारा भक्ति का आउटपुट कभी कम नहीं होगा। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है सचिन सुतार जी की तरफ से। पूछते हैं कि how to move after breakup and how to deal who the people who ignored us. तो ये जानना चाहते हैं कि, अ, प्रेम में ब्रेकअप के बाद किस तरीके से आगे बढ़े और किस तरीके से हम ऐसे लोगों को मैनेज करें जो हमें इग्नोर करते हैं।
देखिए, इसीलिए ये प्रेम के चक्कर में फंसना ही नहीं कभी। <laughs> हमें प्रेम करना है तो केवल ठाकुर जी से करना है। हमें प्रेम ऐसे व्यक्ति से करना है जो हमें निरंतर प्रेम करते हैं। देखिए, हम पशु योनि में भी चले जाएं तो ठाकुर जी परमात्मा के रूप में हमारे साथ वास करते हैं। हम कुत्ते भी बन जाए, सुअर भी बन जाए, गंदी गंदी नालियां में पड़े रहे पिछले जन्मों में, अलग अलग शरीरधारी भाव से, फिर भी ठाकुर जी भगवान श्री कृष्ण परमात्मा के रूप में हमारे साथ हैं। इस जीवन में भी हम भजन करो ना करो, करो, आस्तिक रहो नास्तिक रहो, प्रभु श्वास भरते रहते हैं फेफड़ों में, अन्न देते रहते हैं, रोटी देते रहते हैं, वस्त्र देते रहते हैं, इतना प्रेम करते हैं हमसे। हम प्रेम करें नहीं फिर भी हमसे प्रेम करते हैं। हमें तो ऐसे प्रे-, व्यक्ति से प्रेम करना है ना, ना कि उस व्यक्ति से जो हम प्रेम करें, हम प्रेम की भीख मांगे और व्यक्ति बस उस आंसू के टब में <laughs> रो-, नहा कर चले जाए। <laughs> ऐसा नहीं करना है। तो जब समय ठीक हो, जब हम 25, 26, 27 और विवाह का यदि विचार हो तो फिर बात अलग है, पर 17, 18, 19 के आयु में इस, अ, डिस्ट्रैक्शन से बचना है, क्योंकि बहुत समय चला जाता है, बहुत दुख की अनुभव, दुख का भी अनुभव होता है और फिर आगे बात बनती भी नहीं, फिर और ईर्ष्या भी होती है वो व्यक्ति किन्हीं और के साथ चले जाए तो। तो समय बचाना है और खूब भजन करना है, प्रेम करना है तो प्रभु से करना है। <laughs>
तो कई बार जब हमारे जीवन में ऐसे ब्रेकअप के ऐसे सिलसिले होते हैं तो हमें लगता है कि हमारा जीवन खत्म हो गया। और अब हमेशा याद रखिए, भगवान आपको कभी-कभी ऊपर से बुलाने के लिए एक छोटा सा कंकर आपके सर पे जरूर फेंकते हैं ताकि आप ऊपर देखें कि वो है। तो आपके जीवन में अगर आज ये मुश्किल आई है तो आप इसे एक स्टेपिंग स्टोन की तरह रख सकते हैं जिसमें कि आप भगवान के और करीब जा सकते हैं, क्योंकि भगवान कभी भी आपको आके बताएंगे नहीं कि आप भक्ति कीजिए, पर आपके जीवन में ऐसे परिस्थिति जरूर दे देंगे जिससे कि आप उनके पास जा सके। तो क्या पता ये वो परिस्थिति हो, अगर आप इसको इस तरह से लेंगे तो आप जरूर इस माहौल से बाहर आ पाएंगे। And there is always a better future. भगवान जो करते हैं अच्छे के लिए करते हैं, और कुछ सालों बाद जाके आप पीछे देख के यही बोलेंगे कि जो हुआ अच्छा ही हुआ। आज ये समझना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आप हमारे कॉल सेंटर्स में कॉल करके अपनी व्यक्तिगत रूप से जो भी प्रॉब्लम्स है आप उसको बता सकते हैं, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि हमारे काउंसलर्स आपको गाइड कर सकें। तो बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है प्रवेश सुभेदी जी की तरफ से पूछते हैं कि, uh, what's your suggestion for someone who is preparing for competitive exam parallelly taking bhakti? तो सम टिप्स प्लीज। तो ये जानना चाहते हैं कि अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा है और साथ ही साथ भक्ति कर रहा है तो आप उनके लिए क्या टिप्स देना चाहेंगे?
बहुत पढ़ाई कीजिए, मन लगाकर पढ़ाई कीजिए। I wish you all the very best. आप बहुत मेहनत कीजिए। कई बार ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो, अ, दिन रात पढ़ाई करते हैं और फिर हताश हो जाते हैं कि आई कुडंट मेक it. तो आप जो, अ, सक्सेस स्टोरी आने वाला है आगे, या जो, अ, आगे जाकर फ्रूट होगा, whatever will be the end result, आप उसकी चिंता ना करें। Every cricketer when he is interviewed, every successful cricketer, वो यही सोचता है, ये नहीं सोचता कि हम 10 ओवर के आगे क्या करेंगे, 50 ओवर के आगे क्या करेंगे। बस they take it over by over, ball by ball. इस बॉल में मुझे आउट नहीं होना है, मुझे फोर मारना है। तो you take it day by day, and बड़े-बड़े जो, अ, टास्क हैं उसको छोटे-छोटे टास्क में डिवाइड कीजिए। आप सोचिए कि आज आपको इतना करना है, एक हफ्ते में आपको इतना करना है। तो academically please give your best, don't worry, नहीं हुआ तो क्या होगा, सक्सेस हुआ तो आगे क्या करेंगे, आप चिंता मत कीजिए। Take it day by day, take it week by week, give it your best shot, don't get distracted. If somebody tells you you cannot do it, now you have to do it to prove it to them that you can do it. है ना? एक बहुत सुंदर उदाहरण है कि whenever, uh, you know, in, in the context of a village, एक बार एक, uh, डोंकी जो है, गधा जो है, अटक गया था कोई खड्डे में और जोर-जोर से अब चीखा था। तो जो गांव के वासी थे, वो कई सारे बच्चे थे, वो सोच रहे थे अरे आवाज क्या आ रहा है। उन्होंने ईंट लेकर पत्थर लेकर मारा, अंदर फेंकने लगे, सोचकर कि अब जो गधा है मर जाएगा। पर गधा भी बहुत चतुर निकला, उसने क्या किया, सब ईंट को एक के ऊपर एक के ऊपर एक रखकर अब कदम रख के उस खड्डे से बाहर आ गया, उस गुफा से बाहर आ गया वो। तो in situation in life when people think we are like donkeys and they throw the bricks that you can not do it, that is the time we work hard to step out of it, to say that yes, I can do it. Hmm? I will definitely do it. So you, you compete with yourself. Competitive exam doesn't mean you compete with others. You compete with yourself. You compete with your own laziness. You compete with your own desire कि अब मुझे नहीं करना, कल कर लेंगे. नहीं, you compete with that. Give your best shot. Work as if it depends on you and pray as if it depends on Krishna. जब आप चैंटिंग करते हैं, ऐसे प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु आप नहीं करेंगे तो कैसे होगा, और आप पढ़ाई करते हैं तो आप ऐसे पढ़ाई कीजिए कि अगर मैं नहीं करूंगा तो ये कैसे होगा।
वाओ,
तो इस, इस भाव से दोनों आप कर सकते हैं।
आउटस्टैंडिंग, अमेजिंग। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है सिल्तु विश्वास जी की तरफ से पूछते हैं कि यंग एज में ऑपोजिट जेंडर अट्रैक्शन से कैसे बचें एंड यूजलेस टॉक को कंट्रोल कैसे करें, कृष्णा में मन लगाएँ।
हम्म, ये बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि डिस्ट्रैक्शंस तो होते रहते हैं, and when we are distracted, whether it is opposite gender और whatever it may be, अलग-अलग डिस्ट्रैक्शंस होते हैं। कईयों के ऐसे क्वेश्चंस होंगे which are related to distraction, not just to the opposite gender. तो मैं सबको, अ, एक, एक, you know, I would like to just touch upon that, that point कि जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, whether it's the opposite gender, whether it is popularity in university, whether whatever it may be, तो इससे बचना है। We should definitely try. It is going to be very difficult, but we have to understand. देखिए, when the rays of the sun, जो सूर्य के किरण होते हैं, प्रकाश होते हैं, you keep a paper in front of it, तो वो केवल गर्म होता है। But only when you have a magnifying lens and all the rays get focused, वो फोकस हो जाते हैं, तभी हम देखते हैं कि वो पेपर, वो कागज जो है, आग लगती है। तो हमें जीवन में जो भी परिस्थिति होती है, हम ये जो सनरेज जो हैं, ये हमारे एबिलिटीज हैं, ये हमारे थॉट्स हैं, ये हमारे कैपेबिलिटीज हैं। यदि हम इसको डिस्ट्रैक्ट करके थोड़ा इनको दे दिए, थोड़ा इनको दे दिए, थोड़ा उनको दे दिए, फिर परिस्थिति रूपी कागज को हम केवल गर्म कर पाएँगे। परंतु magnifying glass of focus and determination से यदि हम इन सभी sun rays of our thoughts को फोकस किए, तो परिस्थिति, अ, रूपी कागज केवल गर्म नहीं होगी, वो जल जाएगी, which means we will get success. तो ये सब एग्जाम्पल से हम जान सकते हैं कि when there is focus away from distraction, uh, then we will succeed. So whether it is academic progress or Krishna conscious pro- progress, we have to make sure that we work our way out of distraction. ये हमें ही करना है। कई सारे एग्जाम्पल्स लोग दे सकते हैं, पर हमें ही करना है, हमें ही परखना है कि नहीं, this is not good. We have to develop more will power, associate with people who give us that positive juice and keep away from the negative association. तो जो दुस्संग है उससे दूर रहना, अच्छे संग में बने रहना। अच्छे संग का तात्पर्य मैं अब केवल डिवोटीज नहीं कहूँगा, पर यदि अध्या-, अ, भौतिक दृष्टिकोण से भी प्रगति करनी हो, people who are more accomplished, उनके साथ बैठना, उनके साथ चर्चा करना, और जैसा संग वैसा रंग। So all bad habits will go away just by proper association.
Amazing. तो बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है युगेश कुमार महतो जी की तरफ से। पूछते हैं कि how should we propagate in our own home, I am from Jharkhand. अपने फैमिली में प्रीचिंग के लिए कौन सा मार्ग सही होगा और क्या करना चाहिए कि फैमिली में सभी लोग सपोर्ट करें। और आज इनका जन्मदिन भी है, तो युगेश जी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ हों आपके इस जन्मदिन के लिए। और ये चाहते हैं ये जानना कि किस तरीके से अपने परिवार को प्रचार करें और उनको भक्त बनाएँ।
मैं तो कहूँगा कि जब भक्त नहीं होते ना परिवार वाले, तो हमारी प्रगति और अधिक होती है। देखिए शास्त्र में इसके कई सारे प्रमाण हैं। जैसे प्रहलाद महाराज के घर में उनके पिता भक्त नहीं थे, ध्रुव महाराज के घर में उनकी माता भक्त नहीं थी, बलि महाराज के जीवन में उनके गुरु स्वयं भक्त नहीं थे शुक्राचार्य जी, गोपियों के जीवन में देखते हैं उनके पति जो भी थे वो भक्त नहीं थे, विभीषण के जीवन में उनके भाई रावण भक्त नहीं थे। <laughs> और ये सब उन भक्तों का उदाहरण है जिन्होंने भगवत प्राप्ति कर ली। तो यदि परिवार सहयोग ना करे तो और आर्त भाव बनने लगता है और पुकार हृदय से बनने लगती है, प्रभु आपकी प्राप्ति कैसे होगी। तो पहली बात मैं ये कहूं, ये इसलिए कह रहा हूं कि आपकी जो परिस्थिति है, प्रभु प्रदत्त परिस्थिति है, इसमें प्रगति अधिक हो सकती है, आप उसका फायदा उठाएं। दूसरी बात, मैं प्रार्थना करूंगा कि आपके घर वाले के जो भी सदस्य हैं सब भक्त बने, खूब भजन करें और आपकी भी प्रगति हो, ये भी मैं प्रार्थना करता हूं। अब उनको कैसे किया जाए? कई बार हम देखते हैं कि हम जब डायरेक्टली प्रीचिंग करते हैं तो बात नहीं बनती। जैसे श्रील प्रभुपाद जी स्वयं हम देखते हैं, इतने बड़े आचार्य श्रील प्रभुपाद जी ने पूरे जगत को परिवर्तित किया, पर कई बार अति अति परिचयाद अवज्ञा, जब किन्हीं से हम अति परिचय हो जाती है, हम घर में निकटतम भाव से पास में ही रहते हैं, तो अवज्ञा होने लगती है। बाहर के लोग ग्रहण करते हैं। श्रील प्रभुपाद जी जब पाश्चात्य देश आए और प्रचार करने लगे तो सबने ले लिया, पर घर में देखा जाता है प्रभुपाद जी के जीवन शैली में वो थोड़ी कठिनाई हुई। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि कोई पर्वत के ऊपर भी, शिखर में भी कई सारे चंदन के वृक्ष होते हैं, तो जो ट्राइबल आदिवासी स्त्री होती है, अब क्या कितने चंदन के वृक्ष हैं, एक दो काट दो तो भी क्या फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि इतने आसानी से चंदन का वृक्ष मिला है, महत्व नहीं जानती तो काट देती है। इस पर इस, इस इसी संदर्भ में हम देखते हैं कई बार जब भक्त आते हैं अलग-अलग परिवार में, बाहर के कोई प्रचारक आते हैं तो परिवार वाले सुनने लगते हैं, पर अपने ही घर वाले जब बोलते हैं तो अति परिचय के कारण वो नहीं सुन पाते। तो आप प्रयास कीजिए, ये संभव ना हो तो कोई प्रचारक को लाइए घर, प्रोग्राम कीजिए, या घर ना हो सके आप परिवार के सदस्यों को कोई वीडियो दिखाइए या क्लास सुनाइए, शायद उनको प्रेरणा मिले। और अगर वो मन ना करे तो कीर्तन सुनाइए, वो मन ना करे तो प्रसाद पवाइए, मंदिर ले आइए, कोई उत्सव में सम्मिलित भाग कराइए उनको, ताकि वो विग्रहों को देखे, अलग-अलग भक्तों से मिले और प्रेरणा मिलकर वो भी भक्ति में अग्रसर हो। यही मेरी प्रार्थना है।
अमेजिंग। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है शालू पांडे जी की तरफ से, पूछती हैं कि हमारे शरीर से बहुत पाप हुआ है, क्या भगवान हमें अपना, अपना पाएंगे? शायद इन्होंने ये लिखा है, अपना पाएंगे या माफ कर पाएंगे, शायद इनका ये प्रश्न है।
बच्चा कितना भी मलमूत्र क्यों ना करे, प्रश्न कभी उठता है क्या कि माँ उसको गोद में भरेगी कि नहीं भरेगी?
कभी नहीं ना, क्योंकि बच्चा चाहे जितना भी मलमूत्र त्यागे, माँ मलमूत्र थोड़ी देखती है, माँ बच्चे को देखती है, उस मलमूत्र को साफ करती है, बच्चे को स्नान कराती है, पाउडर वाउडर लगा देती है और अच्छे कपड़े पहनाती है, अच्छे फिर और इतनी इतना सुंदर बना देती है, मैया खुद अपने काजल से टीका लगा देती है कि जी नजर ना लगे। <laughs> बाहर वाले आके ले जाते हैं बच्चे को। बच्चा जब मलमूत्र त्यागता है, अपने ही पिता बोल देते हैं, अरे मैया को बोलते हैं अब देख लो <laughs> मलमूत्र त्यागा है। और मैया अब जब बच्चे को इतना सुंदर बना दे, पिता स्वयं आके खेलते हैं। उस प्रकार हम जान सकते हैं <clears throat> हम मलमूत्र के शैया में सोए हैं, काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य पाप अनर्थ अपराध सब किए हैं, पर सबसे बड़ा बल क्या है? हमारे प्रभु जो हैं करोड़ों माता से भी अधिक वात्सल्यमय हैं। वो हमारे पाप को नहीं देखते हैं, जिस प्रकार माँ मल को नहीं देखती बच्चे को देखती है, प्रभु हमें देखते हैं, हमारे पापों को नहीं। पर यही ध्यान रखना है कि प्रभु के करुणा के बल पर खेलकर हम अधिक पाप ना करें। जो भूत में हो गया वो सो हो गया, आज से हे प्रभु मैं आपका, मैं कभी नहीं करूंगा। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। गीता में प्रभु कहते हैं केवल चरणाश्रित हो जाओ, सभी पापों को मैं, पाप राशि को मैं भस्म कर दूंगा।
अमेजिंग। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है अदिति गुप्ता जी की तरफ से। पूछते हैं कि कृष्णा कॉन्शियस से पहले अपने दोस्तों के साथ पार्टी वगैरह सब करती थी, पर अब मन नहीं करता। So how can I say no to them and they are very angry on this. तो ये जानना चाहते हैं कि पहले भक्ति में आने से पहले सब तरह की पार्टी मजे करते थे, पर अब अपने अभी उस, इन सब चीजों पे मजा नहीं आता, तो अपने दोस्तों को मना कैसे करें क्योंकि वो बहुत गुस्सा हो जाता है।
भक्ति करने से जो बुरे आदत हैं ये तो अवश्य छूट जाएगा, अवश्य, इसमें कोई दो राय नहीं है। श्रील प्रभुपाद जी जब पाश्चात्य देश आए, जिनसे प्रभुपाद जी मिले उनकी परिस्थिति देखिए, जो गौमांस खाते थे आज वो प्याज लहसुन भी नहीं खाते, जो एक समय में दारू पीते थे वो आज टी कॉफी भी नहीं पीते, जो एक समय में जीन्स पहनते थे या निर्वस्त्र रहते थे आज धोती कुर्ता चादर और साड़ी और कंठी तिलक धारण करके दूसरों को प्रचार कर रहे हैं। तो ये अवश्य है कि भक्ति करने से जो दुर्गुण है और दुस्संग है ये सब छूटने लगेगा, हम्म, और सद्गुण आने लगेंगे। तो पहली बात तो आपको ये करनी है कि you have to be true to yourself. यदि ये गुण आ रहे हैं आप में, ये इच्छाएं प्रकट हो रही है, go with them, go with the flow. आपका शुद्धिकरण हो रहा है, हम सबके मन का शुद्धिकरण हो रहा है। और जो छूट रहा है छोड़ दीजिए, उनसे आप, आप अलग-अलग कारण बनाकर एक्सक्यूज बना सकते हैं। उनको आप कह दीजिए कि मैं अब आ नहीं पाऊंगा क्योंकि वही समय में मेरा कोई क्लास है, या आप कह दीजिए कि आ, मैं वहां आऊंगा तो भी मैं खा नहीं पाऊंगा क्योंकि मुझे एलर्जी है। ऐसे करके कई बार हम बोल नहीं पाते कि I don't eat onion garlic, तो मुझे ऐसा कहना पड़ता है कि मुझे स्किन एलर्जी है, और लोग मानते हैं ठीक है भैया <laughs> मत खाओ, हमें नहीं चाहिए कि आपको कोई स्किन एलर्जी हो जाए। तो इस प्रकार बात बनाने की भी एक शैली होती है। ये भी, ये वाक चातुर्य भी हमें यूज करना है कृष्ण की सर्विस में, तो उसमें कोई बात नहीं। और आप 5-10 बार बोल दें, अपने आप लोग छोड़ देंगे, बोले यार इसको बुलाओ वो नहीं आता है। आप पॉजिटिव एसोसिएशन ले लीजिए, अपने आप ये सब छूट जाएगा। भक्तों के संग में रहिए, you will be so busy that ये then just like you don't care for them, the time will come they will not care for you.
Amazing. तो बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है सुमन चंदक जी की, सुमन चंदक जी की तरफ से। पूछते हैं कि sir give give your suggested secret behind your smile. आय है ये जानना चाहते हैं कि आपकी मुस्कुराहट, आपकी मुस्कुराहट के पीछे राज क्या है?
हम्म, जो बच्चा पिता के गोद में बैठा है वो मुस्कुराएगा नहीं तो क्या करेगा? हम सब भक्त हैं, हम प्रभु के गोद में बैठे हैं, क्यों नहीं मुस्कुराएँ? कुछ दुख नहीं है क्योंकि प्रभु सामने खड़े हैं। बहि नरसिंह हृदय नरसिंह नरसिंह ममादिम शरणम प्रपद्ये। तो प्रभु खड़े हैं हर परिस्थिति में। तीन बातें हमें जानना है। If you know these three things and we pray for these three things, then, uh, we all can smile in confidence. First and foremost कि कृष्णा नेवर मेक्स मिस्टेक्स, पहली बात। दूसरी बात, Krishna is my ever well wishing friend. और तीसरी बात, Krishna is always in control. अभी मैं इसको सरल बना देता हूं।
वाह,
Krishna is always in control, इसका अर्थ यह है कि हर परिस्थिति प्रभु ने ही रचाई है। ऐसा कभी नहीं होगा कि प्रभु कहे अरे यार मैंने बहुत ट्राई किया, 99% तक मैंने कंट्रोल किया, 100% मेरे हाथ से छूट गया। नहीं, Krishna is always in control. दूसरी बात, ही नेवर मेक्स मिस्टेक्स। जैसे क्रॉस कनेक्शन नहीं होता, इनको कॉल करो तो इनको लगता है, या इनको कॉल करो तो इनको लगता है। उस प्रकार कर्म का बंधन नहीं होता कि इनका कर्म इनको लग गया, इनका कर्म उनको लग गया। कृष्णा नेवर मेक्स मिस्टेक्स। प्रभु रचाते हैं और जो हमारे अनु, कर्म अनुसार है वही देते हैं। और तीसरी बात, he really loves us. Krishna is always in control, he never makes mistakes and he loves me more than millions and millions of mothers. तो हर परिस्थिति प्रभु प्रदत्त प्रसाद है, हर परिस्थिति प्रभु प्रदत्त चरणामृत है, और उसको पान करते करते व्यक्ति मुस्कुराएगा नहीं तो क्या करेगा। <laughs>
Amazing. That was wonderful. Thank you so much for sharing that. तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है विनय सिंह जी की तरफ से। ये पूछते हैं कि मैं नशा करता हूँ, पार्टी करता हूँ, घूमता है और हर टाइम कृष्णा का ध्यान भी करता हूँ, तो क्या मैं ठीक करता हूँ?
श्रील प्रभुपाद जी तो कहते थे कि कोई यदि व्यक्ति नशीले पदार्थों का सेवन करे, जैसे शराब पिए, उस परिस्थिति के लिए प्रभुपाद कह रहे हैं, ये सबके लिए नियम नहीं है। जो शराब नहीं पी रहे उनको पीना नहीं है। <laughs> ये मैं clear out and loud clear कर दूं, प्रभुपाद जी ने ये कोई इस्कॉन का नियम नहीं बनाया। पर यदि कोई शराब से इस लत में लग चुका है तो प्रभुपाद जी कहते थे वो पीते पीते यदि ये सोचे कि ये रस जो आ रहा है मुझे, ये भी कृष्ण है, तो होगा ये कि because of constantly thinking like that, that attachment to alcohol will go away. फिर एक परिस्थिति आएगी जहां पानी पीते पीते रसोहम अपसु कौन्तेय प्रभास्मिन शशि सूर्ययो प्रणव सर्व वेदेषु शब्द के पौरुषम नृषु, जल पीते पीते व्यक्ति सोचेगा आहा ये जो रस है ये प्रभु है। तो इस प्रकार यदि कोई शराब की परिस्थिति में हो तो आप प्रयास कीजिए छोड़ने के लिए, नहीं हो रहा है तो प्रभु का स्मरण करते रहिए। जितने तीव्रता से आप स्मरण करेंगे गंदी आदतें छूट जाएंगी और वो समय आएगा कि आपको कभी उसको स्पर्श करने को भी मन नहीं करेगा, क्योंकि आप मंदिर में खड़े रहेंगे चरणामृत पीते पीते।
अमेजिंग। कई बार हम अपने जीवन में भक्ति को इसलिए भी डिले करते हैं कि हम ये सोचते हैं कि ये जो मेरी बुरी आदत है पहले मैं इसको छोड़ूंगा और फिर मैं भगवान का नाम जप करूंगा या भक्ति करूंगा। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आप, आपकी जो भी बुरी आदत है उसको रहने दीजिए, बस आप भगवान का नाम जप कीजिए, भगवान की भक्ति में लगिए, ये सारी बुरी चीजें चली जाएंगी। वो आप अपनी पावर से नहीं हटा सकते, आपको थोड़ी हायर पावर लगेगी अपने जीवन में ये सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो never delay bhakti because of some bad habits. तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है मीनाक्षी कलनी जी की तरफ से। पूछते हैं कि if Krishna loves us then why do he gives us sadness. तो ये जानना चाहते हैं कि अगर कृष्णा हमें प्रेम करते हैं तो ये हमें दुख क्यों देते हैं?
दुख भगवान नहीं देते हैं, दुख हमारा मन देता है। हम हमारे मन में नियम बना लेते हैं कि मुझे ये चाहिए, और जब वो नहीं मिलता तो हम दुखी हो जाते हैं। तो हम क्या करते हैं, पहले नियम बनाते हैं, मुझे ये चाहिए, मुझे ये नहीं चाहिए। और प्रभु यदि वो करे जो मुझे चाहिए तो हम सुख की अनुभूति करते हैं, और यदि प्रभु वो करे जो मुझे नहीं चाहिए हम दुख भोगते हैं। और फिर मिथ्या दोष लगाए, <laughs> हम मिथ्या दोष लगाते हैं प्रभु पे कि प्रभु मुझे दुख दे रहे हैं, पर प्रभु दुख नहीं देते हैं हमें। जैसे कि बचपन में हम वो जिक्सॉ पजल नहीं खेलते हैं, जिक्सॉ पजल, तो कई बार वो बना, बनाते समय यहाँ से एक पीस उठाना पड़ता है, वहां से एक पीस उठाना पड़ता है, यहाँ से एक पीस उठाना पड़ता है, और फिर लगाकर अंत में वो चित्र बनता है, किसी का फेस, किसी का चेहरा। तो हमारा जीवन भी वैसा है। हम क्या करते हैं, we see our present and we plan our future, and Krishna sees our future and plans the present. तो वो क्या करते हैं, हमारे जीवन के अलग-अलग जिक्सॉ पीसेस उठाते हैं और तभी हमें दुख होता है। हमें विश्वास नहीं है कि प्रभु क्या कर रहे हैं।
बट सब्र करो। प्रभु क्या कर रहे हैं? साथ रख रहे हैं और एक बहुत सुंदर चित्र बना रहे हैं हमारे जीवन का। तो सैडनेस कुछ नहीं है, हाथ खड़े करना है, हे प्रभु जारे जैचे नचाए तैचे करे नृत्य, आप जो करना चाहो मेरे साथ करो। मुझे पूरा विश्वास है कि मंगल भवन अमंगल हारी ध्रुबहु सु दशरथ अचर बिहारी। आप मंगल विधान ही करते हैं, मंगल मूर्तिमान स्वरूप हैं, आपसे अमंगल कैसे हो सकता है? सूर्य सब कुछ कर सकता है पर अंधकार नहीं दे सकता। उसी प्रकार प्रभु सब कुछ कर सकते हैं, आनंद के मूर्तिमान दूसरों को दुख कैसे देंगे भला।
अमेजिंग। मैं इस चीज, इस प्रश्न में एक और, अ, अ, आकार ऐड करना चाहूंगा कि ऐसा हमारे ग्रंथों में कहा जाता है कि जिस दुनिया में हम रह रहे हैं ये है दुख आलयम अशाश्वतम, जहाँ ये कहा जाता है कि यहाँ दुखों का कोई अंत नहीं होगा। तो हम ये समझ तो रहे हैं कि भगवान हमें दुख नहीं देंगे, अ, जिस तरह से आपने कहा कि सूर्य अंधकार नहीं दे सकता, सूर्य का एब्सेंस अंधकार देगा। तो ये दुखालयम अशाश्वतम की जो स्टेटमेंट है ये हमारे जीवन में किस तरह से हम समझ सकते हैं कि, क्योंकि हमें हमेशा ग्रंथ यही बताते हैं कि ये जो मटेरियल वर्ल्ड है यहाँ आपको दुख ही मिलेगा, तो फिर ये दुख हमें कौन दे रहा है?
नायम जनों में सुख दुख हेतो न देवतात्मा गृह कर्म काल मन परम कारणम आमनंती संसार चक्रम परिवर्तयेत्यत। ग्यारहवें स्कंद के तेईसवें अध्याय में श्रीमद् भागवत में वर्णन आया है कि लोग अलग-अलग लोगों को दुख के स्रोत बनाते हैं। नायम जनों में सुख दुख है तो न देवतात्मा गृह कर्म काल। कोई कहता है देवता का प्रकोप है, राहु केतु शनि लग रहा है। कोई कहता है अरे क्या करे, पिछले जन्म के कर्म बिगड़े हैं। कोई कहता है अरे ये तो स्थान का प्रभाव है। कोई कहता है ये समय, ये दशा चल रहा है, अंतरदशा चल रहा है। कोई कहता है इसने किया, किसी कोई कहता है उसने किया। ना, कुछ नहीं। ये दुख क्यों हो रहा है? मन परम कारण मामनती। हम उन चीजों से आसक्त हो जाते हैं जो छुटने वाला है। देखिए, दो प्रकार के दुख हैं इस जगत में। एक तो वास्तविक दुख, वो धरते नहीं हम, हम उन वस्तुओं को धरते हैं जो सुख है, और वही सुख को धरते हैं पर सब कुछ चक्रमान जैसे चलता है, चक्र की तरह चलता है, काल का चक्र। तो हम सुख को पकड़ लेते हैं, अब समय के प्रभाव अनुसार वो छूट जाता है। तो जितना हम उससे आसक्त, वो निकल जाए तो उतना ही दुख। तो प्रभु कहते हैं there are two types of suffering, one which is sorrow and one which is happiness which turns into sorrow because we are attached to it and it is taken away. The only thing that we should be attached to are the things which will never be taken away. That is our attachment to Shri Krishna. जैसे कोई अगर गाड़ी में चले और बुक पढ़े तो बार-बार हिलने के कारण थोड़ा नोजिया फील होता है।
हाँ।
यही व्यक्ति घर में बैठ के पढ़े तो नोजिया नहीं होता। क्यों? क्योंकि वहां अनस्टेडी है, यहां स्टेडी है। So when we focus on things which are moving, we will feel nausea. And when we focus on things which don't move, we will feel joy.
तो इस दुनिया की जो भी वस्तु है, जो भी परिस्थिति है, जो भी व्यक्ति है, सब चेंजिंग है, आज है तो कल नहीं। And if you focus on that, we will feel nausea of sadness. And if you focus on that which never moves, which is Krishna, we'll always feel joy. तो दुखालयम if we forget Krishna, and Vishwam Purna Sukhayate Vidhi Mahendradisha Kitayate Yad Karunya Kataksha Vaibhava Vatam Tam Gaurame Vastuma. Dukhalay if you forget Krishna, and Vishwam Purna Sukhayate, joyous if we remember Krishna.
Amazing, thank you so much. हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है रजिस्ट्रेशन जी की तरफ से। आ, तो ये जानना चाहते हैं कि I am a student trying to be a devotee, but every time I am defeated by lust, inconsistent in chanting, lagging in studies, always in ignorance, what to do Prabhu ji? मुझे कभी-कभी लगता है मेरा कुछ नहीं हो सकता। तो ये एक, एक विद्यार्थी हैं और ये हमेशा लस्ट से, इनकंसिस्टेंट चैंटिंग से, अपनी पढ़ाई में लैग करने की वजह से, इग्नोरेंस की वजह से बहुत परेशान रहते हैं और इनको ये चाहते हैं कि ये भक्ति करें, आगे भक्त बने, पर इनको ऐसा लगता है कि इनका तो कुछ नहीं हो सकता। तो इन्हें क्या करना चाहिए?
पहली बात हमें ये जानना चाहिए कि लस्ट ऐसी चीज है जो सबको तंग करती है। There is nobody who can say that I have won over lust. मैंने गुरु महाराज जी से एक कहानी सुनी कि एक, एक व्यक्ति था, वृद्ध व्यक्ति, उनकी बड़ी दाढ़ी थी। तो लोग आकर चिढ़ाते थे, अरे बाबा ये साधु की दाढ़ी है कि बकरी की दाढ़ी है? <laughs> तो व्यक्ति कुछ नहीं कहते थे। मरने की अवस्था में आए तो सबको बुलाए और कहने लगे, रोज तो तुम पूछ रहे थे ये साधु की दाढ़ी है कि बकरी की दाढ़ी है, अब मैं मरने वाला हूं, मैं कहता हूं तुम्हें ये साधु की दाढ़ी है। तो उन्होंने कहा कि, अ, अब तक आप क्यों रुके, पहले तो बता देते थे कि ये साधु की दाढ़ी है। साधु कहने लगे नहीं, काम से पीड़ित था मैं, तो हर दिन मैं सोचता था if I act on lust then this is बकरी की दाढ़ी, if I control lust this is साधु की दाढ़ी। तो आज तक मैंने किया, कल क्या होगा मुझे पता नहीं, पर अब जो मैं मरने अवस्था में हूँ, I know I don't have a tomorrow, I can proudly say ये बकरी की नहीं, ये साधु की दाढ़ी है। The point is lust attacks everybody. अपूर्यमानम अचलम प्रतिष्ठम, भगवान कृष्ण कहते हैं जिस प्रकार महासागर में कई सारी नदियाँ आती हैं, they come in, but the ocean doesn't increase in, in, uh, in quantity, उसको एजिटेट नहीं होता। उस प्रकार रिवर्स, नदी रूपी लस्ट के थॉट्स सागर रूपी हमारे मन में आ सकते हैं, पर हमें विचलित नहीं होना। Some things that we can do, first of all, don't be alone. If you are alone, you get into bad habits, you get into bad viewing, you get into bad habits. ये नहीं करना है। यूथ में पोर्नोग्राफिक एडिक्शन और कई सारे अन्य जो गंदी गंदी आदतें हैं, ये लत लग जाती है बिकॉज ऑफ बीइंग अलोन। अकेले कभी नहीं रहना है। दूसरी बात, उन संग से, उन यंत्र से, उन परिस्थिति जिससे हमें आग काम की अग्नि जो प्रज्वलित होती है उससे दूर रहना है। If it is our phone, if it is a certain friend, if it is let's say reading a certain magazine और अ बुक, ये सब दूर रहना है। और अधिक से अधिक नाम जप करना है, प्रभु से प्रार्थना करने के, हे प्रभु नामाचार्य श्रील हरिदास ठाकुर की जय, ऐसे पुकारना है कि हे प्रभु आप मेरी रक्षा करें, please please protect me, please protect me, मुझे I don't want to fall, uh, prey to this lust. जितना हम प्रार्थना करेंगे that lust will get transform to love and we will only grow from strength to strength. So हताश नहीं बनना, उ-, उदास नहीं होना, दिस, uh, uh, मेरा कुछ होगा नहीं होगा, ये सब थॉट्स कभी भक्त के जीवन में नहीं होता। अवश्य होगा, हम गाड़ी हैं, हम ट्रैफिक में फंसेंगे, पर प्रभु कौन है? हवाई जहाज है, हमें एयरलिफ्ट करेंगे। हम लस्ट के ट्रैफिक सिग्नल में फंस चुके हैं क्योंकि हम गाड़ी हैं, पर प्रभु आएंगे, हवाई जहाज है, वो हमें एयरलिफ्ट करेंगे और ले जाएंगे। हमें बस रुकना है, प्रार्थना करनी है, पर गलत आचरण में नहीं लगना, ये हमें ध्यान रखना है।
अमेजिंग। आप बस अपना 1% दीजिए, 99% भगवान देने के लिए हैं। अगर सिर्फ आप अपना 1% भी अच्छे से देंगे तो भगवान आपको भक्ति में रखने के लिए, भगवान, भगवान आपको प्रेरणा देने के लिए आपको इंटेलिजेंस देंगे कि आप ये सब छोड़ के भक्ति में आगे अग्रसर रहें। बस ये कोशिश कीजिए कि आप ऐसे एसोसिएशन में रहें जो आपको इसके लिए काफ़ी अच्छे से प्रेरणा दें, क्योंकि आपकी एज में एसोसिएशन मैटर्स अ लॉट, वो आपको बना सकती है और बिगाड़ भी सकती है। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है पीपीजी की तरफ से। ये पूछते हैं कि, आ, पता नहीं मेरा सवाल लिया जाएगा, लिया जा गया आपका सवाल, आ, भक्ति की, आ, प्रगता बनी रहे ऐसे कैसे हो सकता है? आपसे दीक्षा ली जा सकती है क्या? ओके, इनका प्रश्न काफी, आ, अलग है, तो ये जानना चाहते हैं कि क्या भक्ति की प्रगता किस तरह से बने रहे, ये कैसे हो सकता है that we excel in our bhakti, और क्या आपसे दीक्षा ली जा सकती है?
दूसरा प्रश्न तो मैं उत्तर नहीं दूंगा क्योंकि उसका उत्तर ना है, क्योंकि, अम, जो भिखारी है वो दूसरों को क्या दान देगा। हमें यदि धन की अपेक्षा है, हमें बहुत धनाढ्य व्यक्ति के पास जाना चाहिए, श्रील प्रभुपाद जी के वरिष्ठ शिष्यों के पास जाना चाहिए। मैं भिखारी हूं, मेरे भिक्षा पात्र में कुछ भी नहीं है, तो भिखारी व्यक्ति दूसरे को क्या भीख दे सकता है? तो हम सब भिखारी हैं, हम सब किसकी भिखारी हैं, किसके याचक हैं? हम कृपा के याचक हैं। तो हम सब भाई बहन हैं, हम एक ही परिवार के हैं, संस्था के हैं, वी आर ऑल फ्रेंड्स। तो हम सब, अ, हमारे आश्रयदाता हैं श्रील प्रभुपाद जी और उनके शिष्य। अब पहला प्रश्न कि भक्ति के प्रग-, भक्ति में प्रगति कैसे की जाए। इस्कॉन में एक बहुत सुंदर फॉर्मूला है, आप शायद सुने होंगे इस बात को। इसको कहते हैं A B C D E and F.
पूरा अल्फाबेट्स बना दिए हैं। इसका फॉर्मूला ये है कि ए से associate, associate with like minded devotees, वरिष्ठ वैष्णव का संग। बी से है भगवत गीता भागवतम बुक्स का अध्ययन प्रतिदिन। सी का अर्थ है जपा, chanting, which means japa and kirtan. D का अर्थ है डेटी वर्शिप, अर्थात विग्रह की सेवा। डी का यह भी अर्थ है कि डाइट, प्रसादमय जीवन हो। ई का अर्थ है एटिकेट, वैष्णव सदाचार का पालन। और एफ का अर्थ है flee to Krishna at the time of danger. जब भी कोई भी दुखद परिस्थिति हो, विपरीत परिस्थिति हो, उद्वेग करने वाली परिस्थिति हो, प्रभु का आश्रय ले। फ्ली टू कृष्णा, फ्ली का अर्थ है भागो, भागो भ-, प्रभु के चरणों में जब कोई दुख आए। Flee to Krishna at the time of difficulty. So if you follow A B C D E F, then G, that is God, will H help <laughs> you.
Wow. <laughs> Amazing. That was amazing. तो बस यही आप A B C D E formula को फॉलो कीजिए अपनी लाइफ में और अपनी भक्ति में आगे बढ़ सकते हैं। तो हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है मधु, मधुरिमा मेघ जी की तरफ से। ये पूछते हैं कि दूसरों के बारे में निं-, निंदा करने से खुद को कैसे बचाएं, गलती से हो जाता है तो कैसे ओवरकम करें।
चैतन्य चरितामृत में वर्णन है, वैष्णवेर गुणग्राही न देखाए दोष, काय मन वाक्य करे वैष्णव संतोष। इसका ये अर्थ है, कहारे न करे निंदा कृष्ण कृष्ण बले, अजय चैतन्य शही जीनी बेकहले। दो श्लोकों का हमने उच्चारण किया, एक चैतन्य चरितामृत से और एक चैतन्य भागवत से। इसका वर्णन ये है, इसका विस्तार ये है कि चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि जो दूसरों की निंदा नहीं करता और सतत कृष्ण नाम रटता है, वो मेरे हृदय को जीत लेता है। तो अब कैसे करे, दूसरों में निंदा ना देखे या दो-, दोष ना देखें और निंदा ना करे। देखिए, दोष दिख भी जाए तो एक नियम बनाना है कि उसको मुख में ना लाए, क्योंकि मुख में लाने से होता ये है, मन में जो दोष है अब मुख में आ गया, अब मुख से अब कोई सुन लेगा, उसका कान, अ, अब प्रदूषित हो गया। एक बहुत बड़े आचार्य लिखते हैं कि पहले, अ, दोष कहाँ था या विष कहाँ था? विष था महासागर के गर्भ में, क्योंकि हम जानते हैं कि जब दूध के महासागर का जब मंथन हुआ तो शिवजी ने पान किया। तो पहले सतयुग में कहाँ था? विष था महासागर के गर्भ में, फिर आया पूतना के स्तन में, फिर आया शिवजी के कंठ में, और कली काल में सब जीव के रसना या जिह्वा पर है विष। कौन सा विष है? दूसरों में दोष देखने की प्रवृत्ति। तो ये नियम बनाना है कि दोष दिखे भी तो बोलना नहीं है, प्रदूषित करना नहीं है। गांधी जी कहते थे इस संदर्भ में कि जब भी दूसरों के विषय में निंदा करने की परिस्थिति आए तो पानी भर के मुंह गोलाकार बना के रख लो, उसको निगलना नहीं और थूकना नहीं, क्योंकि फिर <laughs> क्योंकि कुछ बोलना हो तो फिर पानी को थूकना होगा या निगलना होगा। कहते थे जब भी गुस्सा आए या दूसरों पे कुछ दोष आरोपण की प्रवृत्ति आए तो गोलाकार बनाकर मुख में पानी भर के रख लो, प्रभु का नाम स्मरण करते रहो, दस मिनट में शांत हो जाएगा, उस पानी को पी लेना फिर। <laughs>
अमेजिंग। तो दर्शकों, समय के अभाव के कारण हम और प्रश्न नहीं ले पाएंगे, पर आप अपने प्रश्नों को हमारे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे कि हमारी टीम आपको उसका जवाब दें। तो Prabhu ji, thank you so much, आपने इतने सारे प्रश्नों का हमारे दर्शकों का जवाब दिया। मैं चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों के लिए आखिरी प्रेरणादायक शब्द क्या कहना चाहेंगे?
एक छोटी सी कथा कहना चाहूंगा, अगर अनुमति हो तो।
बिल्कुल।
एक बार एक व्यक्ति था और उस, उसके पास एक छोटी सी थैली या बैग थी, और व्यक्ति को कहा गया कि तुम्हारे पास दस मिनट का समय है, उठा लो, जो उठाना है वो सब मुफ्त है। तो व्यक्ति भागने लगा, पहले गया तो फिर काफी आलू दिखे, सब्जी दिखी, तो बैग भर दिया उसने, सब्जी भर की थी। आगे चला गया तो फिर फोन दिखा, सेलफोन, तो उसने सब आलू बाहर डालकर फिर अब सेलफोन भरने लगा <laughs> वो दस मिनट के समय में। फिर और आगे चलने लगा तो फिर लैपटॉप दिखा, तो उसने फोन खा, खाली करके फिर लैपटॉप भरने लगा बैग में। फिर आगे चला तो गोल्ड बिस्किट्स दिखे, तो उसने लैपटॉप बाहर फेंक दी और गोल्ड बिस्किट्स भरने लगा। और फिर अंत में जब नाइन्थ मिनट था तब उसने डायमंड देखे और तब वो खाली करके ले ही जाने वाला था, तब तक समय समाप्त। तो क्या हुआ, बैग खाली का खाली रह गया। ये दस मिनट क्या है? हमारा जीवन है, एक ही मानव शरीर मिलता है। बैग क्या है? हमारा मन। मन रूपी बैग दस रूप दस मिनट के मानव शरीर जो हमें मिला है, दस मिनट का अर्थ है पचास साठ साल जो भी हम जीते हैं, और एक थैली प्रभु देते हैं वो है मन। उसमें दुनिया भर के कूड़े कचरे न रखते हुए सीधा हमें जाकर वो नवरत्न पकड़ना है जो ये व्यक्ति पकड़ नहीं पाया, और वो है भक्ति। भक्ति पकड़ने मात्र से यही सार बात है, दुनिया के काम करते रहियो, हरे कृष्ण नाम जपते रहियो, अर्थ कमाने के लिए काम और परमार्थ बनाने के लिए नाम। हरे कृष्णा।